जय हिंद मेरे प्यारे शेर बहादुरों, आर के Competitive CLASSES में फिर से धमाकेदार और विस्फोटक स्वागत है। मैथ महा रिवीजन बैच में नया शुरुआत, धमाकेदार शुरुआत कर रहा हूँ रेशियो एंड Proportion का। इसके पहले मैंने आपको कैलकुलेशन का सत्रह टाइप पढ़ाया है, नंबर सिस्टम पढ़ाया है, डेसिमल फ्रैक्शन पढ़ाया है। बेसिक कैलकुलेशन में हम सभी का सर्ड डिसेस सिंप्लीफिकेशन और एलसीएम एचसीएफ है, जिसको हम लोग अब सप्ताह में दो दिन देखेंगे और चार दिन अर्थमेटिक को नास्ते नाबूद करेंगे। तो आ जाओ मेरे सारे शेर बहादुर, करते हैं धुआंधार सॉल्यूशन शुरू। एमडी शमशेर आलम, राहुल देव, एमडी मेहरबान, षष्ठी है, देवनाथ कुमार, देबू देबू है, विजय कुशवाहा हैं, संदीपक कुमार हैं, बहुत सारे बच्चे लगातार जुड़ते जा रहे हैं। सभी को गुड मॉर्निंग, नमस्कार। आ जाइए, ताबड़तोड़ हमला करते हैं क्योंकि इसे जल्द से जल्द खत्म भी करना है। तो अर्थमेटिक को इधर से खींचते हैं मेरे शेर बहादुरों, और पूरे तरीका से हम लोग दो दिन बेसिक को या संडे को पूरे बेसिक चैप्टर को ख़त्म करने का प्रयास करेंगे। चंदन कुमार नवादा से जुड़ गए हैं, लगातार अलग-अलग जगह से बिमलेश कुमार जुड़ गए हैं, बच्चे जुड़ते रहते हैं, सभी का हार्दिक स्वागत है। आ जाइए फिर से करते हैं जोरदार हमला। जोहार कर रहे हैं झारखंड से बिमलेश, सनोज कुमार हैं, विजय कुशवाहा हैं, चंदू जुड़ गए हैं, सुधीर कुमार जुड़ गए हैं, सभी सभी शेर बहादुर फटाफट आ जाइए, शुरुआत करते हैं आज का धमाकेदार session. Ratio and Proportion, ratio and Proportion, अनुपात एवं समानुपात, अनुपात एवं समानुपात, एकदम बारीकी से एक एक पॉइंट करके मैंने यूट्यूब पे भी पढ़ाया है। यदि मेरा आप रिकॉर्डेड क्लास देखें तो मेरा पूरा असाइनमेंट का जो मैंने सॉल्यूशन दिया है पुराना असाइनमेंट का, तो यूट्यूब पे दुनिया भर का क्लासेस मैंने रेशियो एंड Proportion का दिया है, उसका प्लेलिस्ट बना हुआ है। यहाँ पे हम ताबड़तोड़ सॉल्यूशन करते चलेंगे, जहाँ पे दिक्कत होगा मैं ज़रूर आपको बताऊंगा। आ जाइए, बहुत ही लेट हो गया है, धुआं धुआं कर देंगे, चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है मेरे शेर बहादुरों। आइए शुरू करते हैं बिना समय गंवाए। सपना एक देखोगे मुश्किलें हजार आएगी, सपना एक देखोगे मेरे शेर बहादुरों मुश्किलें हजार आएगी, लेकिन वो मंजर बड़ा खूबसूरत होगा जब कामयाबी शोर मचाएगी, वो मंजर बड़ा खूबसूरत होगा जब कामयाबी शोर मचाएगी। तो आइए करते हैं धमाकेदार शुरुआत। और रेशियो एंड Proportion का टाइप एक आप सभी के पास बुक होगा, आप सभी के पास बुक होगा, बुक रहना भी चाहिए क्योंकि जब बुक आपके पास होगा तो आपको पढ़ने में मज़ा आएगा, आनंद आएगा। सभी के पास बुक रहना चाहिए, नहीं है तो आप मंगा लीजिए फ्लिपकार्ट से, यमी कार्ट से आप मंगा सकते हैं मेरे बहादुरों इसको।
तो इसको आप ज़रूर से ज़रूर मंगाइए, बहुत ही मज़ा, बहुत ही आनंद आने वाला है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए, इसमें हम लोग एवरेज की शुरुआत क्या कर रहे हैं, रेशियो एंड Proportion. मुझे उम्मीद है पीछे जितना भी कैलकुलेटिव टाइप पढ़े होंगे आप रिवीजन करते चल रहे होंगे। पांच बुक बनाने से बेहतर है एक बुक को पांच बार बनाइए, आप में अद्भुत बदलाव, अद्भुत कॉन्फिडेंस आएगा। तो अब हम लोग पढ़ते हैं रेशियो एंड Proportion, करते हैं धुआंधार शुरुआत। तो यहाँ पे देखिए कह रहा है मेरे प्यारों कि यदि यदि ग्यारह अस्सी की राशि ए बी और सी के बीच इस प्रकार विभाजित किया जाए, ध्यान दीजिएगा रेशियो का कुछ ना कुछ पार्ट्स आप पढ़े हुए हैं, यहाँ क्वेश्चन बाय क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा। रिवीजन बैच है इसलिए हमसे पहले आंसर देने का प्रयास करना है। यदि ग्यारह अस्सी की राशि ए बी सी के बीच इस प्रकार विभाजित की जाती है कि किस प्रकार विभाजित की जाती है कि ए का दुगना, ए का दुगना, बी का पांच गुना और सी का सात गुना आपस में क्या है, बराबर है। ए का दुगना, बी का पांच गुना, सी का सी का सात गुना आपस में बराबर है। तो चलिए यहाँ से एक पॉइंट क्लियर हो गया कि रेशियो में, अनुपात में जब दो या दो से अधिक राशि आपस में बराबर हो तो उसका कोफिशिएंट उलट जाता है। बुक नहीं है तो बुक मंगाइए, आप अपने आसपास के शहर में यदि कोई दुकानदार कंपटीशन बुक बेचता है तो उसको बोलिए कि पटना से मंगवाइए RK Sir का zero to hero foundation math वाला बुक, और नहीं तो यमी कार्ड पर से ऑनलाइन कर सकते हैं, मिनिमम प्राइस में आपको मिल जाएगा मेरे बहादुरों, तो आप कर सकते हैं। यहाँ पे देख लीजिए, एक यहाँ पे देखिए बहुत ही मज़ा, बहुत ही आनंद आने वाला है। देखिए ए का दुगना, बी का पांच गुना, सी का सात गुना आपस में बराबर है। जब दो या दो से अधिक राशि बराबर हो, अनुपात निकालना हो तो कोफिशिएंट उलट जाता है। ध्यान दीजिएगा, ये पॉइंट को याद रखिएगा, लिखने की जरूरत नहीं है। जब दो या दो से अधिक राशि बराबर हो सबसे पहले अनुपात निकालेंगे, उसके कोफिशिएंट को उल्टेंगे। जैसे ए का कोफिशिएंट मतलब गुणांक दो है तो एक बटा दो, बी एक बटा पाँच और सी एक बटा सात। फिर से जब दो या दो से अधिक राशि बराबर हो, अनुपात ज्ञात करना हो तो कोफिशिएंट उलट जाएगा। जब दो या दो से अधिक राशि आपस में बराबर हो, अनुपात ज्ञात करना हो तो कोफिशिएंट उलट जाएगा। आ जाओ मेरे बहादुरों, दो पाँच सात, दो पाँच सात। सबसे आई एक चीज और, जब भिन्न के रूप में रेशियो आए, जब भिन्न के रूप में रेशियो आए तो हरों के एलसीएम से सभी राशि को गुणा करते हैं। जब भी ये दोनों पॉइंट याद रखिएगा, पहला पॉइंट जब दो या दो से अधिक राशि आपस में बराबर हो, अनुपात ज्ञात करना हो तो कोफिशिएंट को उलटिए। दूसरा पॉइंट, जब भिन्न के रूप में हो तो हरों के एलसीएम लीजिए, दो पाँच सात का एलसीएम लीजिए तो कितना होगा, सत्तर होगा। एलसीएम से सब में गुना करिए, सत्तर में यहाँ गुना करिए तो पैंतीस, सत्तर से यहाँ गुना करिए तो चौदह, सत्तर से यहाँ गुना करिए तो दस, रेशियो निकल गया। अब तुलना गुना कर देंगे बाई रेशियो, तुलना गुना कर देंगे बाई रेशियो। यहाँ ग्यारह अस्सी कितना है मेरे प्यारो, ग्यारह अस्सी टोटल धनराशि है। अब रेशियो का तीसरा नियम, यहाँ कई नियम सीख रहे हैं एक क्वेश्चन में। पहला नियम, दो या दो से अधिक राशि बराबर हो तो उसके गुणांक को, उसके कोएफिशिएंट को उलट देना है। दूसरा नियम, जब भिन्न के रूप में हो तो हरों का एलसीएम लीजिए और सभी में बारी बारी से गुना कर दीजिए, क्योंकि हम हर एक प्रत्येक अनुपातिक राशि में समान राशि से गुना कर सकते हैं। तो सात, पाँच और दो का एलसीएम सत्तर, सत्तर से यहाँ गुना करेंगे दो से पैंतीस बार में, सत्तर से यहाँ गुना करेंगे पाँच से चौदह बार में, सत्तर से यहाँ गुना करेंगे दस बार में। या बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं, जैसे एक बटा दो है तो दो को ढक के सात पचे पैंतीस इधर कर देंगे, और इस प्रकार से पाँच है तो सात दूनी चौदह यहाँ, यहाँ सात है तो पाँच दूनी दस यहाँ। लेकिन सबसे आसान तरीका है, काटने छाटना नहीं पड़ेगा, हरों का एलसीएम लीजिए, माइंडे में सब में गुना कर दीजिए, रेशियो आ गया। अब रेशियो का सबसे इंपॉर्टेंट नियम यही है जो कि एसआई में, सीआई में, प्रॉफिट लॉस में, एवरेज में, सभी में इस्तेमाल होगा, टाइम डिस्टेंस में, कि जो दिया हुआ रहेगा उस अनुपातिक राशि से तुलना करेंगे, तुलना मतलब भाग देना, और जो ज्ञात करना रहेगा उससे गुणा करेंगे मेरे बहादुरों। तो यहाँ ग्यारह अस्सी कुल धनराशि है, यहाँ पैंतीस चौदह और दस जोड़िए, पैंतीस दस पैंतालीस और चौदह उनसठ। कुल राशि की तुलना कुल राशि से, ए का हिस्सा ज्ञात करना है तो पैंतीस से, यदि बी का हिस्सा पूछता तो चौदह से, यदि सी का हिस्सा पूछता तो दस से, यदि बी तथा सी का योगफल पूछता तो चौदह दस चौबीस से। समझ रहे हैं ना? तो जो पूछेगा, जो दिया हुआ उससे तुलना, जो पूछेगा उससे गुणा। तो यहाँ पे देख लो मेरे शेर बहादुरों, हम लोग को निकालना क्या है, हम लोग को निकालना है ए तो पैंतीस से, उनसठ दूनी और पैंतीस दूनी सत्तर, पैंतीस दूनी सत्तर, पैंतीस दूनी सत्तर, पैंतीस दूनी सत्तर। बढ़िया है, क्लियर हो गया। सारे बच्चे दहाड़ते चले, अपने सभी मित्रों को शेयर करें कि अब तो रेशियो भी शुरू कर दिए हैं, अब जल्द से जल्द इसको हम लोग तेजी से उड़ाते चलेंगे बच्चों, बहुत ही तेजी से हम लोग इसको उड़ाएंगे फटाफट तूफानी अंदाज में। पहला टाइप में थोड़ा टाइम लगेगा चूंकि पचपन क्वेश्चन है, फिर हम लोग टाइप बाय टाइप इसको उड़ाते चलेंगे। आ जाइए आगे बढ़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन लगभग सभी बच्चों से बन गया। आ जाओ मेरे प्यारो, दूसरा नंबर शानदार क्वेश्चन कर रहा पच्चीस हजार रुपये को एबीसी में एक बटा दस, एक बटा छः, एक बटा पंद्रह के अनुपात में, तो सी का हिस्सा क्या है? कमाल का है, पहला ही टाइप में तुलना गुना करना वाला क्वेश्चन आ गया। एबीसी एक बटा दस है मेरे प्यारों, एक बटा छः है, एक बटा पंद्रह है। आप क्या करिएगा, बोलिए कि सबसे पहले हरों के एलसीएम से गुणा करेंगे, सबसे पहले हम लोग रेशियो निकालेंगे, हरों के एलसीएम से गुणा करेंगे। तो देखिए भिन्न के रूप में जैसे ही रेशियो आया तो हरों कैल्शियम से गुना करिए। दस छः पंद्रह कैल्शियम साठ, साठ से यहाँ बोले साठ कहाँ, तीस, दस छः पंद्रह कैल्शियम तीस, हरों कैल्शियम लीजिए, दस छः पंद्रह कैल्शियम तीस, तीस से यहाँ गुना करेंगे तो दस से तीन बार में, तीस से यहाँ गुना छः से पाँच बार में, तीस से यहाँ गुना दो बार में, एबीसी का रेशियो हो गया तीन दो पाँच, तीन पाँच दो, तीन पाँच दो। अब कह रहा है मेरे प्यारों कि सी का हिस्सा क्या है, तो टोटल धनराशि पच्चीस हजार को तीनों में बांटा गया, कुल धनराशि है पच्चीस हजार। यहाँ कुल धनराशि देखिए पाँच तीन आठ दो दस, निकालना क्या है सी का हिस्सा, तो दो से एक शून्य से एक शून्य, पच्चीस दूनी पचास, यानी हम सभी का आंसर हो गया पाँच हजार। कितना हो गया मेरे प्यारों, पाँच हजार। देखिए तो गलती है, सही है, देख लीजिए बढ़िया से। ए मार रहे हैं मेरे सभी शेर बहादुर। इसमें हम सभी का रेशियो में कुल मिला के बारह या तेरह टाइप है। सभी का पाँच हजार आ रहा है। पापा का लाडला है, विजय है, ओम प्रकाश है, एमडी शमशेर है। दाड़ते चलो, इस प्रकार से तुलना गुना करते हैं हम लोग चल रहे हैं और ये मेथड सभी में अपनाना है। आ जाइए क्वेश्चन नंबर तीसरा, बड़ा ही शानदार। कह रहा है चीनी तथा पानी के घोल में पानी की मात्रा पूरे मिश्रण का तीन बटा सात है। चीनी और पानी के घोल में पानी की मात्रा पूरे मिश्रण का, अब यहाँ पे रेशियो प्रकट करना सीखिए। सर्वप्रथम रेशियो निकालिए। इस प्रकार के प्रश्नों में सर्वप्रथम रेशियो, सर्वप्रथम रेशियो प्रकट करें। अब रेशियो प्रकट कैसे करेंगे तो जरा ध्यान दीजिएगा, इस पॉइंट को मैं बोल रहा हूं कि यदि रेशियो प्रकट करना हो तो जिसमें का अथवा से लगा रहेगा वो हर और दूसरा अंश होगा। जब रेशियो प्रकट करना हो तो जिसमें का या से लगा रहे, जिसमें या जिसके साथ का या से लगा रहे वह हर होगा, वह हर होगा और दूसरा अंश होगा, और दूसरा अंश होगा। जिसमें का या से लगा रहे वो हर होगा और दूसरा अंश होगा। इसमें का या से लगा रहे वो हर होगा, दूसरा अंश। गोरा चीनी पानी के घोल में पानी की मात्रा पूरे मिश्रण का, का किसमें लगा, पूरे मिश्रण का तीन बटा सात, पूरे मिश्रण का तीन बटा सात। तो यहाँ पे मेरे शेर बहादुरों पानी और दूध या दूध या पानी का रेशियो जो भी निकालना है आप निकाल सकते हैं।
तो बोल रहा है कि पानी की मात्रा पूरे मिश्रण का, अब तीन बटा सात लिखा इसका मतलब तीन अनुपात सात नहीं हो जाएगा। पानी की मात्रा पूरे मिश्रण का, पूरे मिश्रण में का लगा तो पूरा मिश्रण सात होगा, जिसमें पानी तीन होगा तो दूध अपने आप पता चल जाएगा चार। देखिए, पानी की मात्रा पूरे मिश्रण का, हमने क्वेश्चन कर रहा है। यहाँ मेनली रूप से बात रेशियो क्या है? रेशियो एक संबंध है जो एक बार में दो और केवल दो संख्याओं या राशियों के बीच लगता है। तो यहाँ पे क्या है? पानी की मात्रा पूरे मिश्रण का का लगा पूरा मिश्रण में मेरे बहादुरों, तो जिसमें का अथवा से लग गया वो नीचे वाला, तो पूरा मिश्रण हो गया सात, जिसमें पानी तीन, क्योंकि दो ही शब्द का चर्चा किया, पानी की मात्रा पूरे मिश्रण का, पूरे मिश्रण सात, पूरे मिश्रण सात, जिसमें पानी तीन, तो अनपढ़ आदमी बता देगा दूध चार। अब मेन रेशियो निकल गया। अब तुलना गुना कर दीजिए। टोट ये चौबीस लीटर क्या है? यदि मिश्रण में चौबीस लीटर पानी है, यहाँ पानी कितना है? तीन, तो पानी की तुलना पानी से। यदि निकालना रहता दूध तो कैसे? चार से। यदि निकालना कुल मात्रा मतलब टोटल पूरा मिश्रण निकालना है तो कैसे? सात से। आठ सते छप्पन लीटर, तो कितना आसानी से बन गया, आठ सते छप्पन लीटर। तुलना गुना करना है मेरे बहादुरों। Mister Sonu Kumar Kushwaha, hello sir जी, बढ़िया बात है। अवधेश कुमार, नीतीश कुमार, बहुत सारे बच्चे, राजीव हैं, चंदन है, धुआं धुआं कर रहे हैं इस प्रकार से। नाश्ते नाबूद करते चलिए, रोज सुबह उठ के मैथ को धुआं धुआं करिए, आप में स्पीड और कॉन्फिडेंस बढ़ेगी। आ जाइए क्वेश्चन नंबर चौथा, कहता है एक धनराशि को ए बी, ए तथा बी में इस प्रकार बांटा गया कि बी को पूरे धनराशि का सात बटा दस गुना प्राप्त हो। यदि ए तथा बी के भागों का दो हजार रुपया में अंतर हो तो ए का भाग, तो पहले हम लोग रेशियो निकालते हैं। कहता है एक धनराशि को ए तथा बी में इस प्रकार बांटा गया कि बी को पूरे धनराशि का सात बटा दस। देखिए हमें रेशियो चाहिए ए और बी का, लेकिन बी को है जो पूरे धनराशि का सात बटा दस मिला है, मतलब पूरा धन में का लगा तो पूरा धन दस है, जिसमें बी को सात मिला है तो ए को तीन मिला होगा। कहता बी को पूरे धनराशि का सात बटा दस, मतलब समझ रहे हैं आप, बी को पूरे धनराशि का, पूरे धनराशि में का लगा मतलब पूरा नीचे वाला, जिसमें का लग गया वो नीचे वाला, तो पूरा दस जिसमें बी, बी का चर्चा किया, बी को पूरे धनराशि का, तो पूरा दस जिसमें बी सात तो ये तीन, तो तीन अनुपात सात ए अनुपात भी हो गया। अब कहता है दोनों में अंतर है दो हजार का, यहाँ पे अंतर है मेरे शेर बहादुरों चार का, अंतर की तुलना अंतर से ए का भाग निकालना है तीन से, चार से काटेंगे पाँच सौ बार में, पाँच दिया पंद्रह सौ, कितना सौ हो गया पंद्रह सौ, कितना सौ हो गया मेरे बहादुरों पंद्रह सौ। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। क्लियर है? कोई आपत्ति है, कोई परेशानी है, कोई दिक्कत है तो बताइए।
और नहीं दिक्कत है तो आगे बढ़िए धड़ाधड़ सुपर फास्ट। कर बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपये के लाभ को तीन पाँच नौ के अनुपात में तीन भागोदार ए बी सी में बांटा। ए को कितना हिस्सा मिला? ये तो ऐसे ही लॉलीपॉप हो गया। ए बी सी का हिस्सा है तीन पाँच नौ। बांटना कितना है? बयालीस हज़ार पाँच सौ। यहाँ जोड़िए। यहाँ कुल है पाँच तीन आठ नौ सत्रह। योगफल की तुलना योगफल से। निकालना है ए का हिस्सा तो कैसे? तीन से। ए का हिस्सा निकालना है तो तीन से। सत्रह दूनी चौंतीस। बच गया आठ, सत्रह पचे पचासी, पच्चीस तिया पचहत्तर सौ। कितना आसान, हमसे भी पहले बहुत सारे बच्चा ले आए। मतलब गुरु गुड़ और चेला चीनी हो गया है। आज मैं बहुत दिन के बाद लाइव ले रहा हूँ सर जी, रिकॉर्ड क्लास देखते हैं, बहुत बढ़िया। जो मौका मिले वो देखिए, एकदम लगातार देखिए, निरंतर देखिए, धड़ाधड़ देखिए। आ जाओ मेरे प्यारों, क्वेश्चन नंबर दूसरा आ जाओ। कमाल है, कह रहा है बारह हज़ार चार सौ के लाभ में पाँच सात आठ के अनुपात में एबीसी में तो बी को कितना मिला? ये तो ऑफ़र धमाका है। जल्दी से बनाओ इसको फटाफट, एकदम सेम पीछे वाला क्वेश्चन। कुल की तुलना कुल से बी ज्ञात करना है बी से। जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। धड़ाधड़ सारे बच्चे दहाड़ते रहिए एकदम से, दम लेने नहीं देना है मैथ को, दौड़ा दौड़ा के बेरहमी से मारना है। बड़े आगे, जल्दी से बताइए, तुलना गुना करिए फटाफट। बी का हिस्सा निकालना है, चलिए ऑफ़र दे दिए। अब यहाँ से मजेदार क्वेश्चन है, है तो आसानी लेकिन वीवीआई और इंपॉर्टेंट मजेदार क्वेश्चन। देखिए कह रहा है यदि पहली संख्या को 0.5 दूसरी संख्या के 0.07 के बराबर हो। कह रहा है मेरे प्यारों कि पहली संख्या का 0.5 दूसरी के 0.07 के बराबर हो तो संख्याओं का अनुपात क्या होगा? तो पहली संख्या का 0.5 किसके बराबर है? दूसरी संख्या के 0.07 के। के या का मतलब गुना ही होता है ना, के या का मतलब क्या होता है? गुणा। तो पहली संख्या का 0.5 दूसरी संख्या का 0.07 के बराबर है। पहली संख्या का 0.5 दूसरी संख्या का 0.07 के बराबर है। अब दो या दो से अधिक राशि बराबर है तो कोफिशिएंट उल्टेगा, लेकिन यहाँ पे राइट में दो अंक के बाद दशमलव है तो लेफ़्ट में भी दो अंक के बाद दशमलव देंगे। पॉइंट से पॉइंट खत्म हो गया, पहली संख्या अनुपात दूसरी संख्या उलट के हो जाएगा सात इधर, क्योंकि साते ना है, लेफ़्ट वाला ज़ीरो का तो वैल्यू है नहीं, ये पूरा साते बचा, आई पचास बचा, तो सात रा, राइट में है तो लेफ़्ट में, पचास लेफ़्ट में है तो राइट में।
देखिए, दो या दो से अधिक राशि बराबर हो, अनुपात ज्ञात करना हो, कोफिशिएंट उलट जाता, लेकिन लेकिन यदि दो से अधिक हो तब तो बटा में करेंगे, लेकिन जब दो ही है तो उलटने का सबसे आसान तरीका है कि राइट वाला लेफ़्ट आ जाएगा उलट के, लेफ़्ट वाला राइट आ जाएगा, राइट वाला लेफ़्ट, लेफ़्ट वाला राइट, राइट वाला लेफ़्ट, लेफ़्ट वाला राइट। तो देखना है, बढ़िया से मिलाना है ऑप्शन को। चलो आ जाओ मेरे बहादुरों, यही जुनून यही जोश, आ जाइए क्वेश्चन नंबर आठ। कहता है एक धनराशि को एबीसी के मध्य इस प्रकार बांटा गया कि ए के भाग का तीन गुना, बी के भाग का चौ गुना, सी के भाग का सात गुना आपस में बराबर है। तो बराबर है, देखिए ए के भाग का दो गुना बराबर, बी के भाग का कई गुना, चार गुना बराबर, सी के भाग का सात गुना। तो सबसे पहले हम लोग करेंगे एबीसी का रेशियो निकालेंगे। अब तीन गो में आप लेफ़्ट राइट तो कर नहीं सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, तो उलट एक का उल्टा एक बटा दो, चार का उल्टा एक बटा चार, सात का उल्टा एक बटा सात। अब भिन्न के रूप में आ गया तो हरों के एलसीएम से सभी राशि में गुणा, दो चार सात के एलसीएम अट्ठाईस, अट्ठाईस से यहाँ गुना करेंगे तो चौदह बार में, अट्ठाईस से सात बार में, अट्ठाईस से चार बार में, रेशियो हो गया चौदह सात चार। एबीसी के भागों का अनुपात क्या होगा, देख लीजिए मेरे शेर बहादुर, एबीसी के भागों का अनुपात क्या होगा, तो यही तो निकालना है कि एबीसी के भागों का अनुपात क्या होगा। तो चौदह सात चार कहीं पे दिया हो नहीं, जैसे दो चार सात कैल्शियम अट्ठाईस, अट्ठाईस से यहाँ गुना दो से चौदह बार में, अट्ठाईस से यहाँ गुना चार से सात बार में, अट्ठाईस से यहाँ गुना सात से चार बार में, तो ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है कि है, नहीं है। काटिए इसको भी, काट के आप नहीं ला पाइएगा, तो नहीं है। तो यहाँ पर हम सभी क्या बोल रहा है, तीन गुना बोल रहा है, ओ उल्टा निकाल दिए, उल्टा निकाल दिए, कोई बात नहीं, फिर से देख लीजिए, गलती हो गया। बोल रहा है तिगुना, हम लोग बोल दिए दुगुना, ए के भाग का तिगुना, बहुत बढ़िया, बी के भाग का चार गुना और सी के भाग का सात गुना आपस में बराबर है। कोफिशिएंट क्या होगा मेरे बहादुरों, उल्टेगा, एक बटा तीन, एक बटा चार, एक बटा सात, हरों के एलसीएम से सभी राशि को गुणा, तीन चार सात का एलसीएम मेरे शेर बहादुरों चौरासी, चौ तीन सात चार, देखिए सात चौके अट्ठाईस दिया चौरासी, क्योंकि सहाभाज है तो एलसीएम इसका गुणनफल ही होगा। चौरासी से यहाँ गुना तो सौ चौके अट्ठाईस, यहाँ चौरासी गुना चार से इक्कीस बार में, यहाँ सात है तो बारह, अट्ठाईस इक्कीस बारह, ऑप्शन नंबर सी। बहुत बढ़िया, सारे बच्चे तेज तरार हो गए हैं। सीजीएल के लिए कौन सा मैथ रीजनिंग का बुक पढ़ें? पहले तो आप फाउंडेशन पढ़ लीजिए, उसके बाद सीजीएल का प्रीवियस का सॉल्यूशन करें। अब उसके लिए बुक तो बहुत सा है, किरण पब्लिकेशन का, पिनेकल पब्लिकेशन का, प्रीवियस किसी का उठाइएगा, प्रीवियस प्रीवियस होता है। फाउंडेशन पूरा खत्म करने के बाद प्रीवियस पर धावा बोलिए, किसी भी एग्जाम की तैयारी करने का यही है।
रिवीजन करिए, धावा बोलिए। आ जाओ मेरे प्यारों, एक धनराशि को ए बी सी के मध्य तीन चार सात के अनुपात में बांटा गया। यदि सी का भाग ए के भाग से बारह सौ अधिक है, अधिक या कम का मतलब क्या होता है? दोनों के बीच का अंतर। मेरा भाग आपसे बारह सौ अधिक है तो हम दोनों का अंतर बारह सौ, आपका भाग हमसे बारह सौ अधिक है तो हम दोनों का अंतर बारह सौ। तो यहाँ पे भी सिंपल सा है कि ए बी सी का रेशियो है मेरे बहादुरों तीन अनुपात चार अनुपात सात, और कह रहा है कि सी का भाग ए से बारह सौ अधिक है और यहाँ ए से कितना अधिक है? सी का भाग चार अधिक है। देखिए तीन ही सात है, तो अधिक की तुलना अधिक से। वह धनराशि क्या है? यदि पूछता बी का भाग तो चार से गुना कर दे, ए का भाग तो तीन से गुना कर दे। धनराशि पूछ रहा है तो धनराशि पूरा तीनों न हो जाएगा, तीन चार सात, पूरा योगफल पूछ रहा है। धनराशि मतलब योग तीनों का, चार तीन सात सात चौदह, चार से काटेंगे तीन सौ बार में, चौदह तिया बयालीस सौ, कितना सौ? बयालीस सौ। कितना सौ मेरे प्यारों? बयालीस सौ। धड़ाधड़ एकदम हमसे पहले आंसर लाना है। गुरु गुड़ और चेला चीनी, हमसे पहले सभी को आंसर लाना है। हमसे पहले आप महा रिवीजन कर रहे हैं, पूरा टाइप बाय टाइप चैप्टर का रिवीजन का इससे बेस्ट बुक आपको नहीं मिलेगा, ठीक है ना। प्रीवियस भी मिलेगा तो इतना टाइप वाइज नहीं मिलेगा। तो मेरे बहादुरों इस प्रकार से इसको चूकिए मत और अपने दोस्तों को भी चूकने मत दीजिए। मात्र नाइन्टी नाइन रुपया में इतना मोटा बुक का सॉल्यूशन दे रहा हूं, आप सभी को फायदे उठाने। और सबसे बड़ी बात है कि इसका एडजस्टमेंट बहुत बेहतरीन है। कहता है दो संख्याओं में सात आठ का अनुपात है, दो संख्याओं में सात आठ का अनुपात है, दो संख्याओं में सात आठ का अनुपात है। इसका पूर्व पद पैंतीस है, इसका पूर्व पद सात है। पूर्व पद मतलब पहले वाला पद, निकालना है बाद वाला पद, तो कितना से? आठ से। सात पाँचे पैंतीस, आठ पाँचे चालीस, कितना हो गया मेरे प्यारों? चालीस, ऑप्शन नंबर ए। देख रहे हैं, हमसे पहले आंसर देने का प्रयास करना है। चालीस ऑप्शन नंबर ए, बहुत बढ़िया। आ जाओ, अगला क्वेश्चन का जवाब सबसे पहले कौन देगा? कह रहा है धनराशि को, एक धनराशि को पी क्यू आर के मध्य इस प्रकार बांटा गया कि पी के भाग का आधा, आधा मतलब एक बटा दो, हम सभी को पता है। क्यू के भाग का एक तिहाई, एक तिहाई मतलब एक बटा तीन। आर के भाग का पांचवा, पांचवा मतलब एक बटा पांच, आपस में क्या है? बराबर है। हमने क्वेश्चन कह रहा है, जो कह रहा है वो लिखेंगे। ए के भाग का आधा, क्यू के, पी के भाग का आधा, क्यू के भाग का तिहाई, आर के भाग का, एकदम टक्कर चल रहा है गुरु और चेला में, कौन पहले बनाएगा। तो आ, ये क्या है? बराबर है, तो कोफिशिएंट उलट देंगे। अब एक बटा दो के उल्टा, अब यहाँ डायरेक्ट एलसीएम नहीं लीजिएगा, बराबर है तो पहले उलटते हैं। एक बटा दो को उल्टा दो बटा एक तो दो ये हो जाएगा, एक बटा तीन के उल्टा तीन, एक बटा पाँच के उल्टा पाँच। अब यहाँ एलसीएम लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि उलटने पर ऐसे ही आ गया तो भिन्न में आएगा तब ना।
यदि पी तथा आर के भागों में 1200 का अंतर है, पी तथा आर के भागों में 1200 का अंतर है, यहाँ पी और आर के भागों में तीन का अंतर है, अंतर की तुलना अंतर से, पी और आर के भागों में तीन का अंतर है, अंतर की तुलना अंतर से धनराशि क्या है? फिर धनराशि दो तीन पाँच, पाँच तीन आठ दो दस, तीन से चार सौ बार में चार हजार, चार हजार ऑप्शन नंबर डी, चार हजार ऑप्शन नंबर डी, चार हजार ऑप्शन नंबर डी। धड़ाधड़ बनाइए, एकदम धड़ाधड़ बनाइए। ठीक है, मजा आ रहा है, सभी को आनंद आ रहा है। अभी और आनंद आएगा जब पूरे मैथ को आप धुआं धुआं कर रहे होंगे। आ जाओ मेरे बहादुरों, क्वेश्चन नंबर बारह कहता है एक लाख तीन हजार पाँच सौ रुपये का लाभ ग्यारह सात पाँच के अनुपात में तीन भागीदार में बांटे तो बी को मिलने वाला हिस्सा, ये तो ऑफर धमाका होना चाहिए, क्योंकि यहाँ भी तुलना गुना एक लाख रहे चाहे दो लाख, क्या दिक्कत है। एबीसी का रेशियो ग्यारह है, सात है, पाँच है। यहाँ पे कह रहा है मेरे शेर बहादुरों टोटल जो है एक लाख पैंतीस सौ है। अब यहाँ टोटल जोड़ेंगे तो दस सात सत्रह पाँच तेईस, सत्रह पाँच बाईस, कुल की तुलना कुल से बी को मिलने वाले हिस्सा पूछ रहा है तो कितना से, सात से, नहीं ग्यारह सात अठारह पाँच तेईस, तेईस से, ग्यारह सात अठारह पाँच तेईस से निकालना है बी का हिस्सा तो कितना से, सात से। बी का हिस्सा ज्ञात करना है मेरे शेर बहादुरों तो सात से। चलिए धड़ाधड़ तेईस से तेईस चौका बानवे, एक सौ तीन। देखिए काटने छाटने में आगे रहिए, उतना कैलकुलेशन आप पढ़े क्यों हैं, और किताब आप सभी के पास होना चाहिए, क्योंकि किताब है ऑनलाइन ऑफलाइन जैसे व्यवस्था कराना है कराइए। किताब है तो आप होमवर्क करके आइएगा, होमवर्क करके भी आइएगा, प्लस यहाँ पर हमसे पहले आंसर देने का प्रयास करिएगा। निश्चित है मेरे शेर बहादुरों, निश्चित है बहुत ही बेहतरीन आप में स्पीड और कॉन्फिडेंस आ जाएगा। यही तरीका है पढ़ने का कि एक ही बुक को बार बार पढ़िए। Sir S S C G L का तैयारी कैसे करें कुछ बताइए। देखिए तैयारी क्या करना है, सोनू कुशवाहा जी या कोई भी बच्चे, किसी भी एग्जाम की तैयारी करने का सबसे बेहतर तरीका है कि आप foundation math, foundation English, foundation GS पहले पढ़िए। बिना फाउंडेशन पढ़ने आप फार्म भर लेते हैं, 90% बच्चा का यही हालात है। इसलिए मैथ में भी कुपोषण का शिकार, रीजनिंग में भी, इंग्लिश में कुछ नहीं हो पाता है। दस साल तैयारी करने के बाद बेचारा थक हार के कुछ काम ढूंढने लगता है, क्योंकि वो स्टार्टिंग में फाउंडेशन पढ़ा ही नहीं और फॉर्म भर दिया, फॉर्म भर दिया, अब उसको टेंशन है कि एग्जाम भी देना है, तो फाउंडेशन के जगह टारगेट पढ़ लिया, फाउंडेशन बढ़िया से खत्म ही नहीं किया। इसलिए जब स्टार्टिंग तैयारी शुरू करिए तो एक दो साल फॉर्म नहीं भी भरिए तो कोई दिक्कत नहीं, पहले आप तैयारी करिए। भले लाख कोई बोलते रहे कि फार्म भी भर दो इधर, आप पहले पूरा फाउंडेशन को मज़बूत कर लीजिए। पूरा फाउंडेशन मज़बूत करने के बाद प्रीवियस पे ताबड़तोड़ प्रैक्टिस करिए, बस सिलेक्शन हो जाएगा। कोई हवा तरीका नहीं है, कोई बहुत बड़ा तीर मारने वाला तरीका नहीं है। किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करने का सबसे बेटर तरीका है, फाउंडेशन बढ़िया से पढ़ लीजिए, बारीकी से एकदम नोट्स बनाते हुए मेहनत करके, फिर केवल प्रैक्टिस करिए, केवल प्रैक्टिस करिए, केवल प्रैक्टिस करिए। आ जाओ। तो अब तो हो ही गया। तेईस से तेईस चौका बानवे, एक सौ तीन में बानवे खत्म, बच के ना गया आठ तीन ग्यारह, तेईस पच्चीस एक सौ पंद्रह, पैंतालीस से सात बार में तो ज़ीरो ज़ीरो, सात पच्चीस पैंतीस के पाँच, बचा तीन, सौ चौका अट्ठाईस, तीन इकतीस, इकतीस हज़ार पाँच सौ, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलो आ जाओ मेरे प्यारो, बढ़ते हैं। दो संख्या चार और अट्ठाईस का तृतीय अनुपात क्या है? अब देखिए यहाँ पे मैं आपको फार्मूला जो लिखाने जा रहा हूँ, ये बार बार वीवीआई सुपरस्टार है, बार बार पूछता है, हर एग्ज़ाम में पूछता है, जरा ध्यान दीजिएगा। Formula concept, VVI concept formula, VVI concept formula, ध्यान दीजिएगा। वीवीआई कॉन्सेप्ट फार्मूला, पहला नंबर तो आपसे पूछेगा चतुर्थानुपाती, कहेगा ए कॉमा बी तथा सी, तीन संख्या है तो पूछेगा चतुर्थानुपाती, तीन संख्या मेरे प्यारों तो आपसे पूछेगा चतुर्थानुपाती, और एबीसी का चतुर्थानुपाती सीधा बीसी बटा ए होता है। थ्योरी क्लास यूट्यूब पे देखिएगा, उस पर मैंने प्रूफ करके भी बताया है, वैसे आप पहले से जानते हैं। एबीसी का चतुर्थानुपाती होता है मेरे शेर बहादुरों बीसी बटा ए, एबीसी का चतुर्थानुपाती होता है मेरे शेरों बीसी बटा ए, तो चतुर्थानुपाती याद हो गया आपको। दूसरा आ जाइए तृतीय अनुपाती, तो तृतीया में दो ही राशि दिया रहेगा, ए एंड बी का तृतीय अनुपाती, ए एंड बी का तृतीय अनुपाती, तो तृतीय अनुपाती होगा बी स्क्वायर बटा ए, तृतीय अनुपाती होगा बी स्क्वायर मतलब दूसरा पद का स्क्वायर बटा पहला पद। और तीसरा होता है ए एंड बी का मध्यानुपाती, ए एंड बी का मध्यानुपाती, मध्यानुपाती होता है मेरे शेरबहादुरों रूट अंडर ए बी। और एक चौथा होता है जो बड़ा रेयर केस में पूछा जाता है, ए एंड बी का प्रथमानुपाती, मतलब ए और बी दूसरा तीसरा दिल है और पूछ रहा है प्रथमानुपाती, तो प्रथमानुपाती भी कभी कभी पूछता है, और ये होता है ए स्क्वायर बटा बी। अब पूरे माइंड में तीनों को सेट करने का प्रयास करिए।
ए बी सी है मेरे शेर बहादुरों तो पूछेगा ए बी सी का चतुर्थानुपाती। तीन को दिया हुआ है तो चौथा अनुपात पूछेगा। और चतुर्थानुपात बी सी बटा ए, चतुर्थानुपात बी सी बटा ए, चतुर्थानुपात बी सी बटा ए, चतुर्थानुपात बी सी बटा ए। और ए बी का तृतीयानुपात बी स्क्वायर बटा ए, तृतीयानुपात बी स्क्वायर बटा ए, तृतीयानुपात बी स्क्वायर बटा ए। ए एंड बी का मध्यानुपात रूट अंडर ए बी, मध्यानुपात रूट अंडर ए बी, प्रथमानुपाती ए स्क्वायर बटा बी। तो यहाँ पे हम सभी से पूछ रहा है कि मान लिया ई है, ई बे है, तो पूछ रहा है तृतीयानुपाती। क्या पूछ रहा है मेरे बहादुरों? तृतीयानुपाती। और तृतीयानुपाती होता है रूट सॉरी बी स्क्वायर बटा ए, बी स्क्वायर बटा ए। तो अट्ठाईस के स्क्वायर और बटा चार, अट्ठाईस के स्क्वायर अट्ठाईस गुना अट्ठाईस भी कर सकते हैं, या अट्ठाईस के स्क्वायर सात सौ चौरासी भी कर सकते हैं। चार से सात बार में अट्ठाईस सते एक सौ छियानवे। तो यहाँ पे हम सभी का तृतीय अनुपाती जो हो गया वो हो गया एक सौ छियानवे। कितना हो गया मेरे शेर बहादुरों? एक सौ छियानवे। सभी को आनंद आ गया, कोई दिक्कत परेशानी है नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौदह में कहता है एक धनराशि एबीसी के मध्य इस प्रकार बांटा गया कि फिर तो वो बात, लेकिन क्वेश्चन में दम है, मजेदारी है, समझिएगा बढ़िया से। अभी कमेंट नहीं करिएगा, समझिएगा। बड़ा क्वेश्चन हो तो पहले पूरा क्वेश्चन पढ़िए और समझिए। एक धनराशि को एबीसी के मध्य इस प्रकार बांटा गया कि ए का दुगना, मेरे बहादुरों ए का दुगना, बी का चार गुना, सी का पांच गुना आपस में बराबर है। तो बाकी का क्वेश्चन तो हम बाद में पढ़ेंगे, लेकिन यहां तक जो क्वेश्चन कह रहा है कि एक धनराशि को एबीसी में इस प्रकार बांटा गया कि ए का दुगना, बी का चार गुना, सी का पांच गुना आपस में बराबर है। तो यहां तक सबसे पहले हम लोग रेशियो निकालेंगे कि दो या दो से अधिक राशि बराबर हो मेरे प्यारों, निकालना हो अनुपात तो कोफिशिएंट उलट जाएगा। उलटिए, दो का उल्टा एक बटा दो, चार का उल्टा एक बटा चार, पांच का उल्टा एक बटा पांच। अब हम सभी जानते हैं कि जब भिन्न के रूप में हो तो सबसे पहले, जब भिन्न के रूप में हो तो सबसे पहले हरों के लासा से गुणा, दो चार पाँच कैल्शियम बीस, बीस से यहाँ गुना दस, बीस से यहाँ गुना चार से पाँच बार में, बीस से यहाँ गुना पाँच से चार बार, तो ये रेशियो आ गया। अब रेशियो निकालने के बाद मेनली रूप से रेशियो का नियम क्या है, ये तो रेशियो यहाँ तक निकाल लिया कि जो दिया हुआ उससे तुलना, मतलब निश्चित राशि कुछ रहना चाहिए, तुलना उसी से न करिएगा। तो जो दिया हुआ है उससे तुलना, मतलब निश्चित राशि कुछ होना चाहिए।
तो कहता है बी तथा सी के भागों का कुल योग ए से 220 कम है। मतलब यहाँ देख लीजिए, ये 220 जो निश्चित राशि है, वो कह रहा बी तथा सी का कुल योग ए से कितना कम है? 220 कम। हम लिख के समझा रहे हैं कि बी और सी का योग ए से 220 कम है, बी और सी का योग ए से 220 कम है। तो देखिए यहाँ पर बी और सी का योग कितना है? नौ है। बी और सी का योग नौ है, जो कि ए से कितना कम है? एक कम है। ध्यान दीजिएगा, जो क्वेश्चन कर रहा है उसको पहले तोड़िए, क्योंकि तुलना सही करिएगा तभी आंसर सही आएगा। बी और सी का योग ए से 220 कम है और रेशियो में बी और सी नौ है, जो कि ए दस से एक कम है। तो यहाँ बोल रहा है 220 कम है, यहाँ एक कम है। कम की तुलना कम से, कम की तुलना कम से, कम की तुलना कम से। ज्ञात क्या करना है? अब पूछने वाला पूछ भी रहा है थोड़ा सा अल्टर, देखिए पूछ भी रहा है अल्टर, कह रहा बी के भाग का दुगना सी के भाग से कितना अधिक है। यहाँ पूछ भी रहा है उल्टा थोड़ा कि बी के भाग का दुगना, तो बी का भाग कितना है? पांच, तो पांच का दुगना करिए तो कितना होगा? दस। तो बोला इस सी से कितना अधिक है? छह अधिक। पहले तुलना क्या किया है? तुलना किया है मेरे शेर बहादुरों, बी और सी का योग पांच चार नौ, ए से दो सौ बीस कम है। यहाँ बी और सी का योग पांच चार नौ, ए से यानी दस से एक कम है, कम की तुलना कम से। अब ए पूछता तो दस से, बी पूछता तो पांच से, सी पूछता तो चार से, लेकिन बोल रहा है बी का दुगना, बी का दुगना मतलब पांच का दुगना पांच दूनी दस, सी से, सी से मतलब चार से कितना अधिक है? छह अधिक। बाईस छह एक सौ बत्तीस, तेरह सौ बीस। जो मेरे शेर बहादुर तेरह सौ बीस लाए हैं, बहुत बढ़िया, शाबाश, तेरह सौ बीस। एडवांस भी पढ़ाइएगा ना, नहीं इसमें तो एडवांस नहीं है जी, इसमें बेसिक अर्थमेटिक है, एडवांस का अलग आएगा। एडवांस का जीरो टू हीरो फाउंडेशन चल रहा है, उसको ज्वाइन कर लीजिए, एकदम जीरो से एडवांस पढ़िए, मात्र नाइन वन नाइन्टी नाइन में। एडवांस का एक अलग रिवीजन बुक लाएंगे, लेकिन इसको खत्म होने के बाद। तो अभी धड़ाधड़ इसको पढ़िए। क्लियर है? बार बार लाइट का हेड डिस्टर्ब कर रहा है। चलिए आ जाइए, क्लियर हो गया, कहीं पर से कोई दिक्कत परेशानी नहीं। आ जाइए अगला क्वेश्चन, बड़ा ही शानदार सा क्वेश्चन कह रहा है एक वस्तु का निश्चित मूल्य उसके विक्रय मूल्य का, तो यहाँ पर पहले रेशियो निकालेंगे, उसके विक्रय मूल्य का तेरह बटा सात है, तो बताएं निश्चित मूल्य का विक्रय मूल्य से अनुपात क्या है। तो अनुपात प्रकट करने के लिए मैंने क्या बोला था, इसमें का अथवा से लगा रहे वो हर। यहाँ पूछ रहा है निश्चित मूल्य और विक्रय मूल्य का रेशियो, यहाँ पूछ रहा है मेरे शेर बहादुरों की निश्चित मूल्य और विक्रय मूल्य का रेशियो, बोल रहा है निश्चित मूल्य विक्रय मूल्य का तेरह बटा सात है, विक्रय मूल्य में क्या लगा तो विक्रय मूल्य सात, निश्चित मूल्य तेरह, तेरह अनुपात सात, हम सभी का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। तेरह अनुपात सात हम सभी का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर सोलह कहता है दो संख्याएँ दो तीन के अनुपात में। देख रहे हैं यहाँ देखिए, दो संख्याएँ मेरे शेर बहादुरों दो तीन के अनुपात में। पहली संख्या पाँच घटाए, दूसरी में छह जोड़ें तो अनुपात पाँच अनुपात बारह हो जाता है। ये बड़ा कमाल का क्वेश्चन है। पहली संख्या में क्या करें, पाँच घटाया जाए, दूसरी संख्या में क्या करें, छह जोड़ा जाए। अब कहता है कि तो यह रेशियो पाँच अनुपात बारह, आप पूछते समय भी अपना चाल चला है कि प्रत्येक में आठ जोड़ दिया जाए तो अनुपात क्या होगा। प्रत्येक में आठ जोड़ दिया जाए तो पहले ये तो निकाल लेते हैं कि वो निश्चित संख्या है क्या। देखिए एक स्पेशल टाइप हम लोग आगे पढ़ेंगे, अंतर समान करना। जब जैसे पहली संख्या हम पांच घटाया था, दूसरी में भी यदि पांच घटा देता, समान कमी या समान वृद्धि किया जाए तो अंतर सेम होगा। समान वृद्धि या समान कमी किया जाए तो नीचे के अंतर से ऊपर, ऊपर के अंतर से नीचे। लेकिन यहां देखिए पहली संख्या में पांच की कमी किया है तो दूसरी में छह की वृद्धि किया है। जब अलग अलग कमी और वृद्धि हो मेरे बहादुरों तो आपको निश्चित राशि मानना पड़ेगा। इसको टू एक्स, इसको थ्री एक्स मानिए। अब टू एक्स माइनस फाइव कर दीजिए, यहाँ पे थ्री एक्स प्लस सिक्स कर दीजिए, तब जाके इस रेशियो आ गया पाँच बटा बारह। तिरछा गुना करके एक्स निकाल लीजिए, बारह दूनी, अब देखिए एक लाइन में कैलकुलेशन करेंगे, बारह दूनी चौबीस एक्स, पाँच दिया पंद्रह एक्स, बारह दूनी चौबीस, पाँच दिया पंद्रह, बटेगा बचेगा नौ एक्स। क्योंकि जब तिरछा गुना करते हैं और दोनों तरफ समान चिन्ह आए तो घटेगा। तो देखिए बारह दूनी चौबीस एक्स, पाँच दिया पंद्रह एक्स, बचेगा घट के नौ एक्स, क्योंकि चौबीस पंद्रह का अंतर नौ। बारह पचे साठ माइनस में और छः पचे तीस प्लस में, बारह पचे साठ माइनस में छः पचे तीस प्लस में, एक तरफ प्लस एक तरफ माइनस तो जुटेगा, तो बारह पचे साठ माइनस छः पचे तीस प्लस तो हो गया नब्बे। एक लाइन में कैलकुलेशन फिर से सीखिए, एक लाइन में बारह दूनी चौबीस एक्स, पाँच दिया पंद्रह एक्स, दोनों तरफ प्लस है तो घटेगा, चौबीस और पंद्रह का अंतर कितना हो जाएगा नौ, तो नौ एक्स। फिर बारह पचे साठ माइनस में छः पचे तीस प्लस में, एक प्लस एक माइनस तो जुट जाएगा, जुट जाएगा, तो हो गया मेरे शेर बहादुरों कितना नब्बे, तो नौ दहे नब्बे, एक्स बराबर दस। अब एक्स दस हो गया मेरे प्यारों, तो यहाँ पर पहली संख्या निकालना है तो दस दूनी बीस, और दूसरी संख्या निकालना है तो दस तिया तीस। अब हमसे पूछ रहा है कि पहली संख्या दूसरी संख्या आपका बीस आया और तीस आया निश्चित रूप में। अब प्रत्येक में आठ आठ जोड़ रहे हैं, क्योंकि जोड़ना और घटाना है तो निश्चित राशि जरूरी रहना है। आठ आठ जोड़ रहे हैं तो नया अनुपात क्या होगा, तो ये अट्ठाईस हो जाएगा, ये अड़तीस हो जाएगा। काटेंगे दो से चौदह दुनी अट्ठाईस, उन्नीस दुनी अड़तीस। चौदह अनुपात उन्नीस, चौदह अनुपात उन्नीस। देख रहे हैं, यहाँ पे निश्चित राशि निकाले, पहली संख्या दूसरी संख्या, क्योंकि समान राशि यदि जोड़ता या घटाता तब अंतर से अलग अलग जोड़ घटाव कर रहा है, एक मान लेंगे। और ट्रिक यहाँ पे कैलकुलेशन में आप समय को बहुत बचा सकते हैं, प्रैक्टिस रहेगा तो कैलकुलेशन में समय को बहुत बचा सकते हैं। क्लियर है सभी का? सोलह हो गया मेरे बहादुरों, आ जाइए सत्रह। कहता है एक धनराशि को ए बी में इस प्रकार बांटे गए कि बी का भाग बी तथा ए के कुल भाग का तीन बटा सात है। कहता है ए और बी में इस प्रकार बांटे गए हैं कि बी के भाग ए के कुल भाग का, तो ए के कुल भाग में का लगा तो ए हो जाएगा सात और बी हो जाएगा तीन। बोले सर तीन बटा सात है तो तीन अनुपात सात ना लिखेंगे, नहीं, दिया हुआ है ए और बी में इस प्रकार बांटे कि बी, बी का भाग बी तथा ए के कुल भाग का, सॉरी बी का भाग बी और ए के कुल भाग का, मतलब आप कह सकते हैं कि बी के भाग दोनों के योगफल का, बी के भाग दोनों के योगफल का, क्योंकि क्या पूछ रहा है कि बी का भाग बी तथा ए के कुल भाग का, तो का लगा बी और ए के कुल भाग में, तो कुल भाग सात है, इसमें बी कितना है तीन है, तो ये अपने आप पता चल गया चार है, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं। बी के भाग ए और बी के कुल भाग का, तो कुल भाग में का लगा मेरे शेर बहादुरों, तो कुल भाग हो गया नीचे वाला सात, जिसमें बी हो गया तीन, तो ये हो गया चार। अब रेशियो हो गया। आ जाओ, देखिए हर क्वेश्चन बिना एक्स के नहीं बनता है जी, जब समान राशि जोड़ेगा तो अंतर सेम, लेकिन अलग अलग राशि जोड़े तो एक्स या के कुछ ना कुछ मानना पड़ेगा। और देखिए आप मैथ पढ़ रहे हैं तो हर लेवल के मैथ इसमें इंक्लूड किया गया है। कुछ ऐसे भी मैथ रहेंगे जो पाँच सेकंड में बनेंगे, कुछ ऐसे भी रहेंगे जो तीस सेकंड टाइम लेंगे, कुछ ऐसे भी रहेंगे जो एक मिनट टाइम लेते हैं। चलिए यहाँ पे देख लीजिए, तो ए तथा बी के भागों में अनुपात क्या है, तो यही तो पूछ रहा है कि चार अनुपात तीन। ए तथा बी के भागों में अनुपात क्या है, तो चार अनुपात तीन। क्लियर है सभी बच्चों का? आ गया। आ जाओ मेरे बात रहो। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह बड़ा ही शानदार है। कह रहा है जबकि संख्या में उस संख्या का एक बटा पांच भाग जोड़ा जाए, ये भी भी आई क्वेश्चन आपको पूछता है तो मैक्सिमम बच्चे फंस जाते हैं, लेकिन है क्वेश्चन में कोई दम नहीं। एक लाइन में जब किसी संख्या में उस संख्या का एक बटा पांच जोड़ा जाए तो नई संख्या और मूल संख्या का अनुपात, कभी पूछेगा मूल संख्या और नई संख्या का, यहाँ पूछ रहा है नई संख्या और मूल संख्या का अनुपात। कमाल का क्वेश्चन है।
नई संख्या और मूल संख्या का अनुपात। क्या मेरे शेर बहादुरों, नई संख्या और मूल संख्या का अनुपात। तो देखिए, कहता है जब किसी संख्या में उसी संख्या का एक बटा पाँच जोड़ा जाए, जब किसी संख्या में उसी संख्या का एक बटा पाँच जोड़ा जाए, जब किसी संख्या में उसी का का किसमें लग रहा है? उसी में, उसी मतलब मूल संख्या में। क्या बोल रहा है? जब किस संख्या में उस संख्या का, किस संख्या का? मूल संख्या का। उस संख्या मतलब सीधा बोलना चाह रहा है मूल संख्या का। जब किसी संख्या में मूल संख्या का एक बटा पाँच जोड़ा जाए या एक बटा पाँच घटाया जाए तो मूल संख्या में का लगा? तो मूल संख्या पाँच तो मूल संख्या इधर है। और जोड़ा जाए एक तो नई संख्या कितना हो जाएगा? छः। मूल संख्या पाँच जोड़ा जाए एक तो नई संख्या कितना हो जाएगा? छः। तो हम सभी का आंसर हो जाएगा, पूछ क्या रहा है? नई संख्या तथा मूल संख्या का अनुपात तो होना चाहिए छः अनुपात पाँच। आंसर यही सही होगा। आंसर यही सही होगा। ऑप्शन में नहीं दिया है, लेकिन आंसर यही सही होगा। कह रहा है कि तो जोड़ा जाए तो नई संख्या तथा मूल संख्या का अनुपात छह अनुपात पाँच, एकदम सिंपल है। इस संख्या में उसी संख्या का, तो उस संख्या मतलब मूल संख्या, तो उसमें का लग गया तो पाँच, और जोड़ा कितना जाए एक, जैसे पाँच मूल संख्या उसका एक बटा पाँच एक ही होगा, तो एक जोड़िए तो निश्चित है नई संख्या तो पाँच से ज्यादा ही होगा, जब मूल संख्या पाँच है तो नई संख्या छः, तो नई संख्या मूल संख्या का अनुपात छः अनुपात पाँच, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। डी में नन ऑफ these कर दीजिए, ऑप्शन अधूरा वाला नहीं होना चाहिए, इसमें होना चाहिए नन। क्लियर है? कोई दिक्कत परेशानी? मतलब इसमें होना चाहिए इनमें से कोई नहीं। आ जाइए क्वेश्चन नंबर उन्नीस, बड़ा ही शानदार धमाकेदार। करा एक्स को तीन भागों में इस प्रकार बांटा गया कि प्रथम दो भागों का योग तीसरे भाग का एन बटा के है, तो तीसरा भाग क्या है? कमाल का क्वेश्चन है। मान लिया जाए मैं एक क्वेश्चन लिखाता हूँ, यहाँ एक्स वाई में आप ज़्यादा उलझ जाइए तो मैं एक क्वेश्चन लिखाने का प्रयास करता हूँ। मैं एक क्वेश्चन लिखाता हूँ, आपको ज़्यादा समझ में आएगा। देखिए, बारह हजार एक सौ रुपये को, या सीधा छोटा क्वेश्चन ही लेते हैं, मान लिया जाए आठ सौ अस्सी रुपये को, वही क्वेश्चन सेम लिख रहे हैं, एक्स की जगह आठ सौ अस्सी लिखा गया, तीन भागों में, तीन भागों में इस प्रकार बांटा गया, इस प्रकार बांटा गया कि, इस प्रकार बांटा गया कि प्रथम दो भागों का योग, प्रथम दो का योग, प्रथम दो भागों का योग तीसरे भाग का, तीसरे भाग का मान लिया चार बटा सात, सॉरी सात बटा चार, सात बटा चार गुना है, तो तीसरा भाग क्या है? एकदम मिलाइए आप क्वेश्चन, सेम ऊपर वाला क्वेश्चन ही है, तीसरा भाग क्या है और इसका आंसर आपको देना है। बताइए, बनाइए इसको, सेम है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन को समझने के लिए जैसे बहुत सारे ऐसे भी विद्यार्थी जुड़े हुए हैं जो एक्स वाई से उनको इरिटेशन होता है, नहीं समझ पाते हैं, तो उसके लिए मैंने सेम वही क्वेश्चन लिखा। देखिए यहाँ पे एक्स को हमने लिखा 880 को तीन भागों में, तीन भागों में इस प्रकार बांटा गया, इस प्रकार बांटा गया कि प्रथम दो भागों का योग तीसरे भाग का सात बटा चार है। यहाँ बोल रहा है प्रथम दो भागों का योग तीसरे भाग का एन बटा के है, तो तीसरा भाग क्या है, यहाँ भी तीसरा भाग क्या है। तो आप संख्या तो आप निकाल लीजिएगा। ये क्वेश्चन का क्या रहा है, <clears throat> पहले रेशियो प्रकट करिए, सर्वप्रथम रेशियो प्रकट करिए। कह रहा है कि 880 रुपया को इस प्रकार बांटा गया है कि प्रथम दो का योग तीसरे भाग का, का किसमें लग रहा है, तीसरे भाग में। प्रथम दो का योग मतलब पहला दो दूसरा का योग तीसरे भाग का, या यहाँ पर लिख सकते थे प्रथम दो का योग तीसरे भाग का, सॉरी तीसरे, तीसरे भाग का। देखिए प्रथम दो का योग, प्रथम दो का योग तीसरे भाग का, तीसरे भाग में का लगा तो तीसरा भाग नीचे वाला चार और प्रथम दो सात। समझने का प्रयास करिए। प्रथम दो भागों का योग, प्रथम दो भागों में का लगा, सॉरी प्रथम दो भागों का योग तीसरे भाग का, तीसरे भाग का सात बटा चार है, तीसरे भाग का सात बटा चार है, तो तीसरा भाग चार, प्रथम दो भागों का योग सात। आप तुलना गुना कर दीजिए बाई रेशियो। टोटल 880 रुपया को आप बांटे थे, यहाँ टोटल मतलब तीनों भाग, तो दो भाग का योग सात है, तीसरा भाग चार है, सात चार ग्यारह। पूछ रहा है तीसरा भाग, तीसरे पूछबे करेगा क्योंकि पहला और दूसरा का योग है, पहला दूसरा स्वतंत्र नहीं है, यदि पूछेगा भी तो ज्ञात नहीं कर सकते हैं, तो तीसरा ही पूछेगा। तो तीसरा पूछ रहा है तो कैसे, चार से, तो ग्यारह आठ अठासी, आठ चौके बत्तीस, तीन सौ बीस हो गया। कितना हो गया मेरे शेर बहादुरों, तीन सौ बीस। एकदम सेम यही क्वेश्चन है। देखिए कह रहा है कि एक्स को तीन भागों में इस प्रकार बांटा कि प्रथम दो भागों का योग, प्रथम दो भागों का योग तीसरे भाग का एन बटा के गुना है, तो के एन तीसरे भाग में का लगा, तीसरा भाग के और पहला दो भाग एन, ये रेशियो हो गया। अब आइए एक्स को बांटे हैं तो यहाँ टोटल धनराशि एक्स है। देखिए यहाँ चूंकि सात और चार था तो आप जोड़ दिए, चूंकि संख्या था तो सात चार ग्यारह हो गया, लेकिन यहाँ एन और के है, इसका मालूम नहीं है तो एन प्लस के योगफल होगा। तो कुल की तुलना कुल से निकालना तीसरा भाग तो के से, के से गुना करेंगे। तो एक्स और के गुना होगा तो हो जाएगा एक्स के और बटा एन प्लस के, एक्स के और बटा एन प्लस के, एक्स के बटा एन प्लस के, एक्स के बटा एन प्लस के। ऑप्शन नंबर सी। चलिए बहुत सारे बच्चे लगभग विद्यार्थी समझ गए हैं और लगभग विद्यार्थी बना चुके हैं। नीचे वाला समझ में आ गया तो ऊपर वाला तो ऐसे ही उड़ा ही दीजिएगा। क्लियर है मेरे बहादुरों? आ जाइए क्वेश्चन नंबर हम सभी का है बीस। बड़ा ही शानदार। देखिए करा कुछ धन एबीसी में, कुछ धन, कुछ धन है जो एबीसी में विभाजित किया गया है। यदि ए का कुल धन का तीन बटा सोलह, बी के कुल धन का एक बटा चार भाग मिला, सी को इक्यासी मिला है तो बी को, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। बीबीआई सुपरस्टार। जब भिन्न के रूप में अनुपात प्रकट करना हो तो हम लोग क्या करेंगे, देखिए ए है, बी है और सी। यदि ध्यान दीजिएगा, यदि ए को कुल धन का तीन बटा सोलह, मतलब आप समझते हैं ए को मिला है कुल धन का तीन बटा सोलह, बी को कुल धन का एक बटा चार और सी को मिला है शेष धन, और सी को निश्चित रूप में इक्यासी रुपया मिला है, इक्यासी रुपया ये निश्चित राशि है। बोल रहा है बी का कितना हिस्सा होगा। ये तो बात की बात है, पहले तरीका समझिए। कभी भी रेशियो में आए, खास करके पार्टनरशिप में ऐसा ढेर सारा रेशियो मिलेगा। जब भिन्न जब दो या दो से अधिक राशि को भिन्न के रूप में प्रकट किया जाए तो कुल राशि को, कुल राशि उसके हरों का एलसीएम मानते हैं। ये सिंपल सी बात है, हरों का एलसीएम मानते हैं। हालाँकि माने का तो आप एक भी मान सकते हैं, सौ भी मान सकते हैं, दो सौ भी मान सकते हैं, लेकिन हरों का एलसीएम इसलिए टोटल राशि को मानेंगे ताकि फिर भिन्न कुछ नहीं बचे, क्योंकि एलसीएम क्या होता है, वह छोटी छोटी संख्या जो दिए गए सभी संख्याओं से कट जाए, वो एलसीएम होता है, इसलिए हम टोटल एलसीएम को मान लेंगे। तो कभी भी भिन्न के रूप में बांटना हो, ए का हिस्सा तीन बटा चार हो, पाँच बटा सात हो, पाँच बटा बीस हो, कुछ भी हो, तो टोटल धनराशि यहाँ क्या बोल रहा है, एबीसी में विभाजित किया कि ए को कुल धन का तीन बटा सोलह, बी को कुल धन का एक बटा चार, सी को शेष। अब टोटल को इतना मानिए कि भिन्न के रूप में बचे ही ना, जैसे सोलह चार तो एलसीएम सोलह, तो टोटल को सोलह मान लिया। अब ए को कुल धन का तीन बटा सोलह, तो कुल धन सोलह है, सोलह का तीन बटा सोलह तीन हो गया।
बी को एक बटा चार, सोलह का एक बटा चार चार हो गया। सी को शेष मिला तो कोई अनपढ़ आदमी बता देगा कि जब टोटल सोलह है, जिसमें ए को तीन मिला, बी को चार मिला तो स्वाभाविक है, चार तीन सात हो गया तो सी को नौ मिलेगा। तभी ना जोड़ के सोलह होगा। आ जाओ। इक्यासी बटा नौ, शेष की तुलना शेष से, क्योंकि शेष का निश्चित राशि दिया हुआ है। ए का हिस्सा पूछेगा तो तीन से, बी का पूछ रहा है चार से, धनराशि पूछेगा तो सोलह से तो बी का पूछ रहा है चार से। नौ नौ इक्यासी, नौ चौक छत्तीस। कितना हो गया मेरे प्यारो? नौ चौक छत्तीस। सारे बच्चे होमवर्क करके आएँगे तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हम बता पाएँगे। जल्दी जल्दी खत्म है। एमडी में हमारे भाई तुमको आज ही से बुक नहीं मिल रहा है, खत्म हो जाएगा फिर भी तुम यही कमेंट करेगा कि सर बुक नहीं मिल रहा है। ऐसा नहीं है, लगभग शहर में आपको ये बुक मिल जाएगा। दुकानदार को बोलिए कि RK Sir का किरण पब्लिकेशन का ज़ीरो टू हीरो बुक लगभग बुक स्टॉल पे मिल जाएगा। नहीं मिल रहा है तो यमी कार्ड पे सर्च करिए, क्रोम पे लिखे buy A M I K R T online मंगा सकते हैं, सबसे कम प्राइस में उसी पे मिलेगा। फ्लिपकार्ट पे मंगा सकते हैं, अमेजन से मंगा सकते हैं, मंगाइए। बुक रहेगा तो मज़ा आएगा रिवीजन करने में, ज़बरदस्त मज़ा। आ जाइए क्वेश्चन नंबर इक्कीस, शानदार क्वेश्चन। किसी संख्या में उसी का एक बड़ा तीन भाग घटाया जाए। देखिए अभी क्या बोले थे, किसी संख्या में उसी का एक बड़ा पांच जोड़ा जाए, यहाँ पे आया उसी का एक बड़ा तीन घटाया जाए तो प्राप्त संख्या और मूल संख्या, प्राप्त संख्या मतलब नई संख्या और मूल संख्या, यहाँ भी वही बात बोल रहा है, प्राप्त संख्या बोले चाहे नई संख्या और मूल संख्या का रेशियो। बोले सर मूल संख्या तो ऐसे ही तीन हो गया, क्योंकि बोल रहा है किसी संख्या में उसी संख्या का, उसी संख्या मतलब मूल संख्या में का लगा, मूल संख्या तीन, और घटाया जाए एक, घटाया कितना जाए एक, तो नई संख्या दो हो जाएगा। यदि बोलता जोड़ा जाए तो मूल संख्या तीन जोड़ा जाए एक तो नई संख्या चार होता, लेकिन बोल रहा है नई संख्या का एक बटा तीन घटाया जाए मूल संख्या का, तो मूल संख्या तीन घटाया जाए एक तो नई संख्या दो, तो हम सभी का आंसर हो गया दो बटा तीन, दो अनुपात तीन, दो अनुपात तीन, दो अनुपात तीन। चलिए आ जाइए मेरे प्यारों, बढ़ते हैं तूफानी अंदाज में। कह रहा है किसी संख्या में उस संख्या का दो बटा सात भाग घटाया जाए, देखिए फिर वही बात, उस संख्या का तो मूल संख्या और नई संख्या का रेशियो। अब देखिए यहाँ उल्टा पूछ रहा है, पहले मूल संख्या रख दिया, मूल संख्या और नई संख्या, मूल संख्या और कुछ भी पूछ सकता है, नई संख्या अनुपात मूल संख्या, मूल संख्या अनुपात नई संख्या, तो मूल संख्या अनुपात नई संख्या, मूल संख्या अनुपात नई संख्या, मूल संख्या अनुपात नई संख्या। तो देखिए इस संख्या में उस संख्या का दो बटा सात भाग घटाया जाए, उसी संख्या का दो बटा सात किसका, तो मूल संख्या का, तो मूल संख्या सात घटाइएगा जब दो तो नई संख्या पांच, तो सात अनुपात पांच कितना हो गया मेरे प्यारो, सात अनुपात पांच। धड़ाधड़ साढ़े बच्चे धुआं धुआं कर रहे हैं। तो देखना यह है कि रेशियो पूछ क्या रहा है, मूल संख्या अनुपात नई संख्या या नई संख्या अनुपात मूल संख्या।
चलिए, बहुत बढ़िया। तो इस प्रकार के क्वेश्चन पूरी तरीके से क्लियर। आ जाइए क्वेश्चन नंबर तेईस। एक राशि को दो भागों में इस प्रकार बांटा कि पहला भाग दोनों भागों के योगफल का चार बटा ग्यारह। तो बताएँ कि पहला भाग और दूसरे भाग का रेशियो। तो देखिए यहाँ दो संबंध है। पहला चीज़ तो है कि पहला भाग दोनों के योगफल का तो पहला और योगफल में संबंध है। पहला भाग योगफल का कितना है? चार बटे ग्यारह। योगफल में क्या लगा? योगफल ग्यारह, पहला भाग चार। तो दूसरा भाग तो आप अपने बता दीजिए। योगफल ग्यारह, पहला भाग चार तो दूसरा भाग तो अपने बता दीजिए सात, क्योंकि सात चार ग्यारह होता पहला दूसरा का रेशियो हो गया सात चार अनुपात सात। पहला दूसरा का रेशियो हो गया, सर हम अपने नज़दीकी बाज़ार के एक दुकानदार को बुक फ़ोटो व्हाट्सएप कर दिए। वह बोला है कि दो चार दिन में आ जाएगा। अंकित कुमार, बिल्कुल आ जाएगा। सभी जगह मंगा ही लेगा बुक, यदि आप बोलिएगा तो काहे नहीं, उसका काम है बे, बेचना तो। चलो आ जाओ मेरे प्यारों। कहता है क्वेश्चन नंबर चौबीस, सत्तर सेंटीमीटर लंबे तार के टुकड़े को दो भागों में इस प्रकार बांटा कि एक भाग की लंबाई दूसरे भाग का दो बड़ा पाँच है। तो यहाँ कुल भाग में तो कहा लगा नहीं, दूसरे भाग की लंबाई का तो दूसरे भाग पाँच हो गया, पहला भाग दो हो गया, रेशियो हो गया दो अनुपात टोटल लंबाई सत्तर है, टोटल लंबाई सात है, क्या पूछ रहा है? छोटा भाग तो छोटा भाग यही ना होगा। छोटा निकालना है दो से, बड़ा निकालना है पाँच से, सात से दस बार में दस दूनी बीस, कितना होगा मेरे प्यारों? बीस। क्लियर है? ताबड़तोड़। बड़ा पूछता तो पचास हो जाता, किसी को आपत्ति है? हमसे पहले आपको बनाना है। आ जाओ, मज़ेदार क्वेश्चन। एक संख्या को दूसरे संख्या में जोड़ा जाए तो योगफल दूसरी का दूसरी का कई परसेंट? देख रहे हैं यहाँ पे कैसे चला रहा है। इसको चाहेगा तो ये भिन्न में भी दे सकता है। दूसरी का, देखिए, तीन को पहले गुना करेंगे पूर्णांक में, तीन को तीन सौ तैतीस से नौ सौ निन्यानवे और एक एक हज़ार बटा तीन परसेंट। अब देखिए, परसेंट काटेंगे परसेंट काटेंगे तो बटा में सौ जाएगा, दो शून्य दो शून्य बच गया दस बटा तीन। अब देखिए परसेंट में ना देके इसी को ये भी तो लिख सकता था कि एक संख्या का दूसरी संख्या में जोड़ा जाए तो योगफल दूसरी का दस बटा तीन गुना हो जाता है। ये बोल रहा है तीन सौ तैतीस पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट हो जाता है। उसी चीज़ को हम भिन्न में बदल दिए, इसी को हम बोल सकते थे यहाँ पर, इसके बदले लिख देंगे दस बटा तीन गुना के बराबर हो जाता है। बोल सकते थे ना? क्या बोल रहा है कि एक संख्या दूसरी में इस प्रकार जोड़, तो पहली और दूसरी का रेशियो निकालना हम लोग को, पहली अनुपात दूसरी।
कहता है इस प्रकार जोड़ा जाता है कि दूसरी संख्या का योगफल जो है दूसरी का का किसमें लग रहा है? दूसरी में। योगफल जो है दूसरी का दस बटा तीन आ रहा है। ये बोल रहा है भिन्न में, लेकिन यहाँ बोल रहा है योगफल जो है दूसरी का दस बटा तीन आ रहा है तो यहाँ रेशियो निकलेगा योगफल और दूसरी का। योगफल दूसरी का, योगफल दूसरी का का लगा दूसरी में दूसरी में का लगा तो दूसरी नीचे वाला तीन और योगफल दस, दूसरी तीन योगफल दस तो पहली सात, दूसरी तीन योगफल दस तो पहली सात, दूसरी तीन योगफल दस तो पहली सात, दूसरी तीन योगफल दस तो पहली सात। हमने क्या किया? परसेंट को भिन्न में बदल दिया। अब वो बोल रहा है योगफल दूसरी संख्या का, तो दूसरी में क्या लगा तो दूसरी नीचे वाला तीन, योगफल दस, क्योंकि रेशियो तो इसी का हो रहा है। क्लियर है? कोई दिक्कत परेशानी? चलिए आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारों। अब यहाँ पे हम लोग का पचपन क्वेश्चन है, आज पच्चीस रहने दिए हैं, कल तीस क्वेश्चन को राउंड देंगे और उसके बाद हम लोग एक एक टाइप दो दो टाइप डेली राउंडते चलेंगे। हम लोग का बेसिक में हम लोग क्या पढ़ेंगे, आपको डेसिमल फ्रैक्शन तक तो आप कर ही लिए होंगे प्रैक्टिस, डेसिमल फ्रैक्शन तक मैंने ख़त्म किया है, तो ये सारे क्वेश्चन को आपको पीछे रिवीजन करना है। और इंडिसेस एंड सर्ट्स इसको हम लोग सैटरडे और संडे को ख़त्म कर देंगे एक चैप्टर। बाकी इधर से हम लोग डेली रेशियो पढ़ते चलेंगे, पाँच दिन पढ़ेंगे इधर से, तो जल्दी हम लोग रेशियो ख़त्म करके फिर एवरेज में, फिर परसेंटेज में, फिर प्रॉफिट लॉस में, पार्टनरशिप में, और कभी कभी कभार संडे को एक आध चैप्टर, जैसे कि जो छोटा छोटा चैप्टर है, मान लीजिए एज है, पार्टनरशिप है, जिसमें एक सौ क्वेश्चन है, पचास क्वेश्चन है, तो हम लोग इसको पूरा एक चैप्टर निकालने का प्रयास करते हैं। जाते जाते सभी बच्चे एक दूसरे को शेयर करने का प्रयास करिए। ये बहुत ही बेहतरीन रिवीजन क्लास है, इसको इग्नोर नहीं करिए। मात्र नाइन्टी नाइन रुपया मिल रहा है, अपने सभी दोस्तों को बताइए। और बेहतरीन डिटेल से पढ़ना है, फाउंडेशन पढ़ना है, तो zero to hero batch join करिए शुभ सावन महाऑफर धमाका में। सभी दोस्तों कहता है इरादों को कमजोर बनाती है ज़्यादा नींद, मंजिल को हासिल करने वाले देर तक सोया नहीं करते और निरंतर लगातार पढ़ते हैं, मेहनत करते हैं, जिस भी क्षेत्र में जम के मेहनत करते हैं। आज ये क्वेश्चन नंबर 26 से धमाकेदार सॉल्यूशन शुरू करते हैं मेरे प्यारों। ये भी भी आई, मैंने आपको कल भी एक नोट लिखाया था कि जब भिन्न वाले का अनुपात प्राप्त करना हो, जब भिन्न वाले का अनुपात प्राप्त करना हो तो कुल राशि को हमेशा उसका एलसीएम मानते हैं, है ना। कुल राशि हमेशा उसके एलसीएम को मानते हैं। पिछले क्लास में मैंने अनुपात प्रकट करने वाले में बताया मेरे शेर बहादुरों कि कुल राशि को हरों का एलसीएम मानते हैं। टोकरी में रखे कुल फलों का तीन बटा आठ आम, सात बटा बारह भाग केला तथा शेष संतरा है। मुझे उम्मीद है आप में से मैक्सिमम बच्चे पीछे से रिवीज। देखिए, मैं आपको हर क्लास में बोलता हूँ कि पाँच बुक पढ़ने से बेहतर है एक बुक को पाँच बार पढ़ो। तो जितना बार मैं बताता हूँ उसमें कम से कम दस परसेंट क्वेश्चन रहता है रिवीजन करने लायक। इसलिए आप क्या करिए कि जहाँ तक पढ़ाया गया है, मान लीजिए पढ़ने में एक घंटे लगे हैं तो उसको रिवीजन में आधा घंटे से ज़्यादा लगेंगे नहीं, तो उसको रपेट दो, रिवीजन करते रहें, बहुत मजा आएगा, बहुत आनंद आएगा। तो देखिए, टोकरी में रखे कुल फलों का तीन बटा आठ आम है, ध्यान दीजिएगा, आम कितना है तो तीन बटा आठ आम है। केला कितना है मेरे शेर बहादुरों, तो केला सात बटा बारह है। और शेष संतरा है, शेष क्या है, संतरा है। जो संतरा की संख्या है वो अंत में जो बचेगा वो शेष है। तो बोल रहा है आम केला संतरा का रेशियो, तो कभी भी भिन्न वाले का अनुपात प्रकट करना हो, भिन्न वाले का अनुपात प्रकट करना हो मेरे बहादुरों, मेरे शेरों, तो ऐसी स्थिति में करना क्या है कि कुल राशि को उसका एलसीएम मानेंगे। यहाँ पे टोटल जो मानेंगे वो आठ और बारह का एलसीएम, आठ और बारह का एलसीएम आपको नहीं लग रहा है कि चौबीस मान लीजिए, हाँ आठ और बारह का एलसीएम चौबीस, आप चौबीस से रिलेटेड छत्तीस बहत्तर कुछ भी मान सकते हैं, एक भी मानिए, सौ भी मानिए, लेकिन अंततः एलसीएम लेके कैलकुलेशन करके रेशियो सेम ही आएगा। तो सबसे आसान तरीका होता है कि भिन्न के रूप में हो तो ऐसा मानिए कि जब कटे तो कोई भिन्न बचे ही नहीं, पूरा पूरी पूर्णांक में आ जाए। तो यहाँ हमेशा याद रखिए, कभी भी भिन्न के रूप में हो, अनुपात प्रकट करना हो तो कुल फल, यहाँ टोटल फल जो है उसको हम चौबीस मान लिए, क्योंकि नीचे में आठ है, नीचे में बारह है। तो फिर से ध्यान दीजिए, कभी भी भिन्न के रूप में हो, अनुपात प्रकट करना हो तो टोटल के हरों का एलसीएम मानते हैं, टोटल को हरों का एलसीएम मानते हैं, टोटल को हरों का एलसीएम मानते हैं। जब टोटल को हरों का एलसीएम मानते हैं मेरे लाडलों, मेरे बहादुरों, तो टोटल चौबीस मान लिए। आम है तीन बटा आठ, तो चौबीस का तीन बटा आठ माइंडे में कैलकुलेट करिए कि तीन बटा आठ करेंगे तो आठ तिया चौबीस, तीन तिया नौ। सात बटा बारह करेंगे, सात बटा बारह तो बारह दूनी चौबीस, सात दूनी चौदह। आप सोचिए कि कुल फल आपके पास कितना है, कुल फल है चौबीस, जिसमें आम है नौ, केला है चौदह, नौ और चौदह तेईस, तो संतरा बचा कितना, एक। हम सभी का आम केला संतरा का रेशियो हो गया नौ चौदह एक, नौ चौदह एक, नौ अनुपात चौदह अनुपात एक, ऑप्शन नंबर ए।
बहुत बढ़िया। सारे बच्चे धीरज हैं, रोहित है, राजीव है, बिमलेश फटाफट आंसर कमेंट कर रहे हैं, अमन कुमार है, अजीत कुमार सैनी है, विकास कुमार है, सारे बच्चे धड़ाधड़ जुड़िए और सबको बोलिए जुड़ने के लिए। आ जाओ मेरे प्यारो, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, एक पुस्तकालय में रखे कुल फल। फिर देखिए, एक क्वेश्चन में नहीं समझिएगा महाराज, एक ही टाइप के चार क्वेश्चन बताएँगे, वो अपने आप में कॉन्सेप्ट बन जाता है। गधे भी मैथ सीख जाएँगे, आप सभी तो जीनियस मेरे प्यारे विद्यार्थी हैं। कह रहा है मेरे प्यारो, देखो जरा ध्यान से, बड़ा ही आनंदित करने लायक बात बोला है कि एक पुस्तकालय में रखे कुल फलों का पांच बटा बारह हिंदी है। कुल पुस्तकों का पांच बटा बारह हिंदी है। उसके बाद कहता है आगे कि पुस्तकें हिंदी पुस्तकें हैं तथा एक बटा अठारह फारसी है। फारसी कितना है? एक बटा अठारह फारसी पुस्तक है तथा दो बटा नौ भाग अंग्रेजी है। दो बटा नौ भाग अंग्रेजी है, दो बटा नौ भाग अंग्रेजी है तथा शेष अन्य भाग, शेष जो है अन्य भाषाओं में है, अन्य भाषा, शेष जो है अन्य भाषा। अब देखिए यही कहानी है, सिंपल सी बात है। पांच बटा बारह हिंदी है, जितना पुस्तक है कुल का, पूरा पुस्तक का, जो भी पुस्तकालय में कुल पुस्तक है उसका पांच बटा बारह हिंदी है, एक बटा अठारह फारसी है, दो बटा नौ अंग्रेजी है, अन्य जो पुस्तक है शेष, शेष जो है अन्य भाषा के है। तो बोल रहा है क्या कि तो बताएँ हिंदी का, फारसी का, अंग्रेजी और अन्य भाषाओं के पुस्तकों का अनुपात। तो यहाँ पे कुल पुस्तक हम कितना मानेंगे, यहाँ पे कुल पुस्तक हम कितना मानेंगे मेरे शेर बहादुरों? तो कुल पुस्तक बारह और अठारह और नौ का एलसीएम मानेंगे। तो बारह, अठारह और नौ, बारह अठारह नौ का एलसीएम माइंड में ही सेट करिए। छत्तीस आपको नहीं लग रहा है? छत्तीस बहुत छोटी छोटी संख्या जो सबसे कट जाए एलसीएम होता है। तो कुल पुस्तक हम सभी का छत्तीस हो गया, कुल पुस्तक हम सभी का छत्तीस हो गया, जिसमें हिंदी कितना है मेरे प्यारों? कुल पुस्तक हम सभी का छत्तीस हो गया, जिसमें हिंदी है पाँच बटा बारह, तो बारह तिया छत्तीस, पाँच तिया पंद्रह। फारसी एक बटा अठारह, अठारह दून छत्तीस, दो एक दो। अंग्रेजी है दो बटा नौ, नौ चौक छत्तीस, चार दूनी आठ। अब सोचिए कुल छत्तीस, जिसमें पंद्रह दो सत्रह, सत्रह आठ पच्चीस, कुल छत्तीस में पच्चीस हो गया यही तीनों, तो शेष बचा कितना है? ग्यारह। शेष बचा कितना है? ग्यारह। तो यही हम सभी का रेशियो हुआ, हिंदी, फारसी, अंग्रेजी और अन्य पुस्तक का रेशियो पंद्रह दो आठ ग्यारह, पंद्रह दो आठ ग्यारह ऑप्शन में नहीं है, पंद्रह दो आठ ग्यारह है, नन ऑफ दीज हो जाएगा क्योंकि ऑप्शन में नहीं है। पंद्रह दो आठ ग्यारह नन ऑफ दीज हो जाएगा। यहाँ पंद्रह दो आठ एक है, हमें आ रहा है ऑप्शन पंद्रह अनुपात दो अनुपात आठ अनुपात ग्यारह, पंद्रह अनुपात दो अनुपात आठ अनुपात ग्यारह। एकदम मिलता जुलता आंसर नहीं मारिए, बढ़िया से गौर से ऑप्शन को देखिए प्लीज।
पंद्रह दो सत्रह सत्रह आठ पच्चीस, तब पच्चीस फिर छत्तीस बनाना है तो ग्यारह न जोड़िएगा। ये आप नौ कहाँ से दे रहे हैं? अमन कुमार, राहुल देव बहुत बढ़िया, शाबाश आंसर अच्छा दिए हैं। अंकित राठौर सही आंसर दिए हैं। तो इस प्रकार से देख लीजिए, क्लियर है? सिंपल अभी तक तो अनुपात ही प्रकट कर रहे हैं। आ जाओ मेरे बहादुरों, क्वेश्चन नंबर हम सभी का अट्ठाईस आ जाओ। शानदार सा क्वेश्चन कह रहा है बत्तीस सौ रुपये को एबीसी के बीच इस प्रकार बांटना है। तो देखिए ए है, बी है और सी है, इनके बीच तीन अनुपात पाँच अनुपात आठ के अनुपात में कितना को बांटना है? बत्तीस सौ। इसका मतलब बत्तीस सौ है जो तीनों का योगफल है, बत्तीस सौ है तीनों का राशि है। तो यहाँ मेरे प्यारों मेरे लाडलों बत्तीस सौ हो गया तीनों का योगफल, यहाँ तीन पाँच आठ आठ सोलह, योगफल की तुलना योगफल से, योगफल की तुलना योगफल से। बी तथा सी के हिस्से में कितना अंतर है? बी तथा सी, ई पाँच है ई आठ है, अंतर कितना के तीन के, ई पाँच है ई आठ है, अंतर कितना के तीन के, सोलह से काटेंगे सोलह दूनी बत्तीस, दो सौ और दो तिया छः सौ, दो तिया छः सौ, ऑप्शन नंबर बी। मजा आ रहा है, आनंद आ रहा है, किसी को दिक्कत परेशानी, गलत टाइप हो गया, बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं होती है गलती। तो यहाँ पर तो ठीक ही हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। बी और सी का अंतर पूछ रहा, आराम से लपेट दिए, योगफल की तुलना योगफल से। अब आपको पहले बनाने का प्रयास करना है हमसे, महारिवीजन। आ जाओ मेरे प्यारो, क्वेश्चन नंबर उनतीस पहुंच गया, धड़ाधड़। कहता है एक निश्चित राशि को सुनीता, अमित और विभा, जैसे ए बी सी थे, बस नाम बदल गया है। एक सुनीता, ए से सुनीता, ए से अमित, बी से विभा, इसके बीच बांटा गया है दो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में। अब कहता है एक विभा को, विभा को चौदह हजार चार सौ सोलह, यहाँ विभा को चार, तो विभा की तुलना विभा से, बोल रहा है कुल राशि, कुल राशि, जैसे तुलना सही यदि कर दिए, अब जैसे विभा का राशि दिया हुआ है तो विभा से तुलना कर दिए, पूछता कि सुनीता का तो दो से, पूछता अमित का तो कैसे तीन से, योगफल अंतर जो भी पूछता, पूछ रहा है कुल धनराशि तो दो तीन पाँच चार नौ से। जल्दी से काटिए और आंसर दीजिए। आपने कैलकुलेशन पढ़ा है, सत्रह टाइप मैंने आपको कैलकुलेशन पढ़ाया है। जो नए बच्चे हैं पीछे वाले वीडियोस को रिकॉर्डेड देखते चलेंगे, पॉइंट्स बाय पॉइंट एक एक टाइप को दोबारा रिवीजन करते चलेंगे। तो मेरे सभी शेर बहादुर फटाफट तूफानी अंदाज में, सभी शेर बहादुर फटाफट तूफानी अंदाज में। चलिए आंसर ले आए हैं, इसलिए काटने छाटने में माहिर बनिए। जितना ज्यादा बेरहमी से मैथ को काटिएगा ना, मैथ आपके सामने उतना थर थर कांपेगा, थर थर कांपेगा, थर थर कांपेगा। सही बोल रहे हैं। तो यहाँ पे चार से काटेंगे तो मेरे प्यारों यहाँ पे कटेगा ये चार तिया बारह, दो बच गया तो चौबीस तो छः चौक चौबीस, फिर एक बच गया ज़ीरो, चार चौक सोलह, नौ चौक छत्तीस के छः। अब छः एक ही ऑप्शन में है तो आंसर मार सकते हैं। नौ चौक छत्तीस के छः बचा तीन, नौ ज़ीरो ज़ीरो तीन, फिर नौ छक चौवन, चार बचा पाँच, नौ तीन सत्ताईस, पाँच बत्तीस। बत्तीस। तो काटने छाटने में एकदम माहिर बनिए, हो सकता है शुरू में समय लगे, लेकिन काटिए, काटते काटते आप में स्पीड भी आएगा, कॉन्फिडेंस भी आएगा, स्पीड भी आएगा, कॉन्फिडेंस भी आएगा, स्पीड भी आएगा, कॉन्फिडेंस। तो आ जाइए क्वेश्चन नंबर हम सभी का तीस। एक छात्रावास में लड़कियों की संख्या पूरे विद्यार्थी की संख्या का तीन बटा ग्यारह। तो लड़के लड़कियों का अनुपात, तो बोले सर ये तो कोई सिंपल वाली बात है, लड़के लड़कियों का अनुपात, ये तो अभी आप अनुपात प्रकट करना पिछले क्लास में सिखाए कि अनुपात प्रकट करना हो तो जिस राशि के साथ का अथवा से लगा रहेगा वो हर होगा नीचे वाला, और दूसर का अंश होगा, जिसके साथ का अथवा से लगा रहे वो हर होगा और दूसर का अंश होगा मेरे प्यारों। तो कहता है कि लड़कियों की संख्या पूरे विद्यार्थियों का तीन बटा ग्यारह है, पूरे विद्यार्थी में कहा लगा तो पूरा विद्यार्थी ग्यारह, पूरा विद्यार्थी सॉरी पूरा विद्यार्थी ग्यारह, पूरे ग्यारह, जिसमें क्या कह रहा है लड़कियों की संख्या पूरे विद्यार्थी का, दो ही शब्द का यूज़ हुआ, लड़की पूरे विद्यार्थी, लड़की पूरे विद्यार्थी, लड़की पूरे विद्यार्थी, तो पूरे विद्यार्थी में क्या लगा पूरा विद्यार्थी ग्यारह, जिसमें लड़की तीन, लड़की तीन, तो लड़का कितना आठ, लड़का आठ, यानी लड़का और लड़की का अनुपात आठ अनुपात तीन, लड़का लड़की का अनुपात आठ अनुपात तीन। बहुत बढ़िया, सबका आंसर सही आ रहा है, कोई नहीं फंस रहा है, यानी कि चालाक हो गया सारे बच्चे। आ जाओ मेरे प्यारों, बढ़ते हैं आगे। कहता है एक फल की टोकरी में आम सेब रखे गए हैं। देखिए अनुपात प्रकट करने वाला मजेदार मजेदार क्वेश्चन। एक फल की टोकरी में आम सेब रखे गए हैं, मतलब वो फल के टोकरी में आम और सेब है बस, और कुछ की बात नहीं किया, आम और सेब है। इनमें से आम की संख्या टोकरी में रखे कुल फलों का पांच बटा बारह। कुल फल में जैसी का लगा, जिसमें का लगता वो नीचे वाला हो जाता है, तो कुल फल बारह हो गया, कुल फल बारह हो गया जिसमें आम पांच हो गया, क्योंकि यही तो बोल रहा है कि आमों की संख्या, आम की संख्या कुल फल का, दो शब्द का प्रयोग हो रहा है, आम और कुल फल, तो कुल फल का, कुल फल में क्या लगा था, कुल फल बारह, आम पांच, आम पांच, तो और क्या है सेब, तो बाकी जो बचेगा वो सेब होगा सात, क्योंकि बारह में यदि पांच आम हो गया तो सेब सात होगा, तो पांच अनुपात सात, option number, option number D. बहुत बढ़िया, गुरु गुड़ और चेला चीनी, सारे शेर बहादुर हमसे पहले आंसर दे रहे हैं। कमेंट करिए या नहीं करिए, मोबाइल को लैंडस्केप में रखिए और हमसे पहले आंसर देने का प्रयास करिए, हमसे पहले आंसर देने का प्रयास करिए। सभी के पास ये पुस्तक होना चाहिए, सभी के पास। आप अपने आसपास के दुकानदार को बोलिए कि मंगाइए, RK Sir का फोटो दिखाइए, वो मंगाएगा। नहीं तो यमी कार्ड पे आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं। क्रोम पर जैसे फ्लिपकार्ट लिखते हैं वही वैसे ही by A M I K R T yummy cart लिखिए, अभी ऑफर में भी आपको मिल जा मिल जा रहा है, तो इसको आप बुक को मंगाइए, बहुत फ़ायदा करेगा, बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा करेगा।
आ जाओ मेरे प्यारों, कह रहा है चीनी तथा पानी के घोल में पानी की मात्रा पूरे घोल का छः बटा तेरह गुना है। पानी की मात्रा पूरे घोल का छः बटा तेरह गुना है। तो बताएँ कि घोल में चीनी तथा पानी का अनुपात क्या है? चीनी तथा पानी के घोल में पानी की मात्रा पूरे घोल का छः बटा तेरह गुना है। समझ रहे हैं? यहाँ चीनी और पानी दो ही चीज़ है। पानी चीनी का रेशियो निकालिए या चीनी पानी का, आपकी मर्ज़ी है, कोई दिक्कत नहीं। पानी अनुपात चीनी। तो कहता है कि चीनी पानी के घोल में पानी की मात्रा पूरे घोल का, तो पूरे घोल में क्या लगा तो पूरा तेरह होगा। पूरे घोल में क्या लगा तो पूरा तेरह होगा जिसमें पानी छः, क्योंकि पानी की मात्रा पूरे घोल का, पूरे घोल का, पूरा घोल तेरह जिसमें पानी छः, पानी छः तो चीनी सात, पानी छः तो चीनी सात, पानी छः तो चीनी सात। तो हम लोग को पूछ क्या रहा है? चीनी पानी का रेशियो, उल्टा हम लोग निकाल दिए। चीनी पानी पूछ रहा है सात अनुपात छः, चीनी पानी पूछ रहा है तो सात अनुपात छः, चीनी पानी पूछ रहा है तो सात अनुपात छः। बढ़िया है, आ जाओ मेरे प्यारों। क्वेश्चन नंबर हम लोग पहुँच गए देखते ही देखते तैंतीस। जबरदस्त। एक धनराशि को एबीसी में इस प्रकार बांटा गया कि, एक धनराशि को एबीसी में इस प्रकार बांटा गया कि बी का भाग ए तथा सी के कुल भाग का तीन बटा आठ है। देख रहे हैं आप, ए अनुपात बी अनुपात सी में इस प्रकार बांटा गया कि बी का भाग ए और सी के कुल भाग का, तो बोलिए सर ऐसा करिए ना, एबीसी में इस प्रकार बांटा गया कि बी का भाग, तो बी को अलग रखिए और ए तथा सी को साथ में रखिए। और ऐसे भी पूछ रहा है कि बी अनुपात ए प्लस सी, तो कह रहा है एक धनराशि को एबीसी में इस प्रकार बांटा गया, एक धनराशि को एबीसी में इस प्रकार बांटा गया कि कह रहा है कुल बी को ए तथा सी के कुल भाग का तीन बटा आठ, मतलब बी अलग है, ए और सी अलग है, बी अलग है, ए और सी अलग है। तो यहाँ पर बी को ए तथा सी के कुल भाग का, तो ए तथा सी के कुल भाग में का लगा, तो नीचे वाला ए तथा सी हो गया और बी हो गया तीन, तो तीन अनुपात आठ हो जाएगा, क्योंकि बी अनुपात ए प्लस सी ही निकालना है। तीन अनुपात आठ। फाउंडेशन रीजनिंग का अमाउंट कितना है? फाउंडेशन रीजनिंग का आप देखिए ना, उसमें सेवन नाइन नाइन दिखा रहा होगा, कूपन कोड में आर के सेवेंटी फाइव डालिएगा, वन नाइन नाइन में मिलेगा। पढ़िए फाउंडेशन रीजनिंग, पढ़िए एकदम एक बार, सौ सौ प्रश्न हर चैप्टर का मैं पढ़ा रहा हूँ, और सिर्फ पढ़ा नहीं रहा हूँ, पहले थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट मैं क्लियर कर देता हूँ, जिसमें आपका कोडिंग डिकोडिंग खत्म हो गया है और ये सिटिंग अरेंजमेंट खत्म हुआ है, रैंकिंग टेस्ट खत्म हुआ, अभी कैलेंडर चल रहा है, कैलेंडर भी तीन चार क्लास और उसका रिकॉर्डेड क्लास मिलेगा, उसका आपको सॉल्यूशन पीडीएफ मिलेगा, तो आपको अनुभव भी नहीं होगा कि रिकॉर्डेड देख रहे हैं, लगेगा ऑफलाइन पढ़ रहे हैं। तो आप रीजनिंग से जुड़िए इस। और ये जो क्वेश्चन सौ मैं चुनता हूँ, सेलेक्ट करता हूँ, वो सारे सौ क्वेश्चन हाल फिलहाल में बाईस में तेईस में पूछे गए।
ग्रुप डी का क्वेश्चन रहता है N T P C B T two का क्वेश्चन रहता है। इसके अलावे आपका सीजीएल का क्वेश्चन सीएचएसएल का क्वेश्चन जीडी का क्वेश्चन एमटीएस का क्वेश्चन, इस प्रकार से मिला के पूरा सौ क्वेश्चन रहता है हर चैप्टर का। तो आप सभी बच्चे रीजनिंग एक बार ज़रूर मज़े से पढ़िए। बड़े आगे बच्चों, कहीं पर से कोई दिक्कत परेशानी नहीं। आ जाओ मेरे प्यारो, दहाड़ते हुए छत्तीस। कहता बसियत के अनुपात, जैसे मान लीजिए आपके पिताजी बसियत बनाए कि हमरा अपन बाल बच्चा के बांटना है संपत्ति तो बसियत बनाए, बसियत का अनुपात इक्कीस पच्चीस इतना रुपया की संपत्ति को पुत्र और पुत्री में बांटा है, कितना के अनुपात में? देख रहे हैं तो पूछ रहा है पुत्र का रेशियो तो पुत्र अनुपात पुत्री, पहले तो हम लोग ये क्या है, सात बटा छः है, पाँच बटा तीन है। तो मैंने पिछले क्लास में पढ़ा है कि भिन्न के रूप में कभी रेशियो रहने ही नहीं देना है। यदि भिन्न के रूप में अनुपात आ गया मेरे शेर बहादुर, भिन्न के रूप में अनुपात आ गया, भिन्न के रूप में अनुपात आ गया तो सर्वप्रथम भिन्न के रूप में अनुपात आ गया तो सर्वप्रथम हरों के एलसीएम से सभी राशि में गुणा कर दीजिए। जैसे छः और तीन का एलसीएम छः छः से गुणा करेगा छः कट जाएगा तो सात, छः से गुणा करेगा तीन दूनी छः तो पाँच दूनी दस, तो इसका मेन रेशियो हो गया सात अनुपात दस। अब सात अनुपात दस हो गया तो समझिए पुत्र और पुत्री का रेशियो है। टोटल धनराशि है इक्कीस लाख पच्चीस हजार, यहाँ टोटल धनराशि है सत्रह। निकालना क्या है बाबू? निकालना है पुत्र का हिस्सा, पुत्र तो पुत्र सात है, पुत्र सूर्य में है जी, तो पुत्र कितना है? सात है, तो पुत्र का निकालना है तो सात से काटो, बढ़िया से काटो, बेरहमी से काटो। सत्रह से काटोगे, सत्रह कहीं सत्रह, इक्कीस में सत्रह खत्म चार, चार पर दो बयालीस, सत्रह दूनी चौंतीस, आठ बच गया, सत्रह बजे पचासी, गुना करिए ज़ीरो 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 तीन ज़ीरो, सात पचे पैंतीस, पाँच बचा तीन, बारह सत्ते चौरासी और तीन सतासी। कोई ऑप्शन है? ये देख लो, ऑप्शन नंबर ए। क्वेश्चन कैसा भी हो, जटिलताएँ हो, बस काटने के लिए तैयार रहिए। काटने कैलकुलेशन के कारण ही मैथ में बच्चे कुपोषण का शिकार होते हैं, इसलिए मैंने पहला चैप्टर कैलकुलेशन पढ़ाया है, सत्रह टाइप है, उसको बार बार रिपीट करिएगा, दो बार तीन बार तो जरूर कर लीजिएगा। इस बुक को जो बंदा तीन चार बार बना लेगा, किसी भी टाइप के मैथ को धुआँ धुआँ कर देगा, क्योंकि सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा आपका। फिर नंबर सिस्टम पढ़ा ही दिए हैं, डेसिमल फ्रैक्शन पढ़ा ही दिए हैं। अब हम लोग संडे को इस प्रकार से बेसिक वाला अगला चैप्टर उड़ाएँगे, बाकी इधर हम लोग धुआँ धुआँ करते चलते हैं। आ जाइए क्वेश्चन नंबर पैंतीस, बड़ा ही मजेदार है बाबू। पैंतीस का जवाब सबसे पहले कौन देता है? दस हजार दो सौ रुपये को ए बी सी में इस प्रकार बांटे कि ए को बी का दो बटा तीन, तो पहले ए अनुपात बी निकाल लेते हैं। ए को बी का दो बटा तीन, बी का दो बटा तीन, यानी बी में का लगा तो बी नीचे वाला दो बटा तीन। अब बी को सी का एक बटा चार, तो एक अनुपात चार।
अब देखिए, पिछले क्लास में भी ऐसा बनाए थे कि जब कभी भी ए बी बी सी दिया रहे तो जो कॉमन हो उसको या तो बराबर कर दीजिए या दूसरा तरीका। जैसे यहाँ कॉमन बी है, लेकिन ऊपर बी का मान तीन है और नीचे बी का मान एक है, इसलिए कभी भी निकालना हो, एक ज्ञात करना हो तो ऊपर वाला कॉमन ऊपर में हो तो नीचे वाला कॉमन से, नीचे में हो तो ऊपर वाला कॉमन से, ऊपर में है तो नीचे वाला कॉमन से, नीचे में तो ऊपर वाला। तो ए ए का मान ऊपर दो है तो नीचे वाला कॉमन से दो एक ही दो, बी तो कॉमन है तो तीन एक ही तीन, सी नीचे में है तो ऊपर वाला कॉमन से चार तिया बारह। कभी काटने छाटने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तो जो कॉमन है उसको पकड़िए, ऊपर में कॉमन है तो नीचे वाला से, नीचे में कॉमन है तो ऊपर वाला से, धड़ाधड़। अब कह रहा है सी को ए से कितना अधिक मिलेगा, मतलब अंतर पूछ रहा है। सी और ए का क्या अधिक के मतलब क्या हुआ, अधिक के मतलब हो गया अंतर, सी और ए का अंतर। तो सी एंड ए का अंतर पूछ रहा है। जब रेशियो निकल गया तो फिर तुलना गुना कर दीजिए। आपके पास है दस हजार दो सौ, यहाँ है बारह तीन पंद्रह और दो सत्रह, निकालना है ए और सी का अंतर। सी को ए से ई दो है, आई है बारह, बारह में से दो गया दस, दस से गुना सत्रह छः के एक सौ दो छः सौ, यानी मेरे शेर बहादुरों छः हजार। कितना हो गया छः हजार। अंतर कितना का छः हजार का। बढ़े आगे, आगे बढ़ते हैं तूफान, तूफानी अंदाज में। आइए गुरुजी लेट क्यों हो जाते हैं? अरे भाई नींद पूरा नहीं हो पाता, क्या करें बताओ। देखो रूटीन मेरा, अभी तुम लोग को पढ़ाएंगे एक से डेढ़ घंटे का क्लास, जो भी हो, कम से कम एक घंटा तो रहता ही है। फिर आठ बजे से क्लास है, फिर दस बजे से क्लास, इसी बीच खाना पीना नाश्ता जो भी है, ग्यारह बारह बजे, ग्यारह बजे तक क्लास है। फिर बारह, बारह से दो ढाई बजे तक जिम में एकदम जितना एनर्जी रहता है सब वेस्ट करता हूँ, क्योंकि 2022 में मैं बहुत ज़्यादा बीमार रह गया था और स्वास्थ्य पे ध्यान नहीं दे रहा था। फिर थका उका आता हूँ ढाई तीन बजे, उसके बाद आधा घंटा के लिए प्रयास करता हूँ नींद लेने का, लेकिन कभी आती है कभी नहीं, क्योंकि चार बजे से क्लास रहती है। फिर स्नान कर करके फिर चार बजे से रीजनिंग पढ़ाना रहता है, धुआं धुआं करना। फिर सात बजे से पिनेकल को धुआं धुआं करना रहता है। फिर नौ बजे से दस, कभी कभी साढ़े दस बज जाता है आपको। एक यूट्यूब पे क्लास लाइव चलता है, उसमें साढ़े दस से सोते सोते ग्यारह, साढ़े बारह बज, ग्यारह या साढ़े ग्यारह, कभी बारह बज गया। अब सुबह में साढ़े चार बजे उठना भी है, अब उठ के डायरेक्ट पढ़ाने तो नहीं लगेंगे साढ़े चार या सवा चार में। स्नान फलना ढिमका पूजा पाठ जय हनुमान, कुछ तो अपना थोड़ा सा शांति और एनर्जी का अनुभूति होती है। तो इस प्रकार के रूटीन है, तो थोड़ा सा कभी कभी नींद पूरा नहीं होता है। <clears throat> आ जाओ। आ जाओ मेरे प्यारो, खैर दहाड़ते हैं, छोड़िए। किसी संख्या का एक बड़ा चार भाग, किसी संख्या का एक बड़ा चार भाग, उस संख्या में जोड़ा जाए तो नई संख्या तथा मूल संख्या का अनुपात क्या है? नई संख्या तथा मूल संख्या। तो सिंपल सी है, ये तो क्वेश्चन लगता है तीन चार को हम लोग पहले ही बना चुके हैं, बना चुके हैं कि नहीं बना चुके हैं? कह रहा है कि संख्या का एक बड़ा चार भाग उस संख्या में जोड़ा जाए तो नई संख्या मूल संख्या का कभी कभी मूल संख्या नई संख्या कभी कभी पूछ रहा है नई संख्या मूल संख्या का, नई संख्या मूल संख्या का अनुपात। तो कह रहा है कि, कि किसी संख्या में किसी संख्या का एक बड़ा चार तो किस संख्या का एक बड़ा चार जोड़ रहे हैं, किसी संख्या का एक बड़ा चार जोड़ रहे हैं, मतलब मूल संख्या का एक बड़ा चार जोड़ रहे हैं, तो मूल संख्या कितना हो गया चार, और जोड़ रहे हैं एक, तो मूल संख्या में एक जोड़ रहे हैं तो नई संख्या पाँच। तो ये तो बस विदाउट पेन, पेन लगाने की जरूरत ही नहीं है, पाँच अनुपात चार, पेन लगाने की जरूरत ही नहीं है, पाँच अनुपात चार, पेन लगाने की जरूरत ही नहीं है, पाँच अनुपात चार। टू ए अनुपात थ्री बी अनुपात फाइव सी, टू ए अनुपात थ्री बी अनुपात फाइव सी। तो दहाड़ों मेरे शेर बहादुर, ये तो आप जान ही रहे हो कि जब दो या दो से अधिक राशि बराबर है तो कोफिशिएंट उलट जाता है, उलट जाता है। जैसे यहाँ पे एक बटा दो है, एक बटा तीन हो जाएगा, एक बटा पाँच हो जाएगा। अभी भी आप जानते हैं कि केवल उलटना नहीं है, जब भिन्न के रूप में रेशियो रहेगा तो हरों के लसा से सभी राशि को गुणा करना है। दो तीन पांच का एलसीएम कितना होगा? तीस, तीस से यहाँ गुना करेंगे पंद्रह दूनी तीस, तीस से यहाँ दस दिया तीस, तीस से यहाँ छः पचे तीस, पंद्रह दस छः। सभी बच्चे फटाफट दहाड़ते हुए आंसर दे मेरे प्यारों, सभी बच्चे दहाड़ते हुए आंसर दे फटाफट। चलो आ जाओ, ये तो डायरेक्ट ही उलट जाएगा, ये तो ऑलरेडी भिन्न में है। यहाँ भी देखिए दो या दो से अधिक राशि बराबर हो, दो या दो से अधिक राशि बराबर हो और उसका अनुपात प्रकट करना हो तो कोफिशिएंट उलट जाता है, कोफिशिएंट उल्टेगा ए अनुपात बी अनुपात सी, एक बटा तीन का उल्टा तीन बटा एक, तो बटा में एक दीजिए चाहे नहीं, चार बटा एक और फिर तीन बटा एक, तो तीन चार तीन हम सभी का रेशियो होगा, तीन चार तीन हम सभी का अंश होगा। चलिए दहाड़ते चलो, आ जाओ मेरे शेर बहादुरों, यहाँ हम लोग पहुंच गए उनचालीस, उनचालीस। कहता है एक धनराशि को एबीसी के मध्य इस प्रकार बांटा कि ए का दुगना। अब देखिए वही चीज जो अभी दोनों बताएं वही दोनों क्वेश्चन बस केवल और केवल लैंग्वेज में दे दिया है। कहता है इस प्रकार बांटा कि ए का दुगना, बी का चार गुना और सी का तीन गुना आपस में क्या है बराबर। ए का दुगना, बी का चार गुना, सी का तीन गुना आपस में बराबर है, कोफिशिएंट उलट जाएगा ए बी सी।
एक बटा दो हो जाएगा, एक बटा चार हो जाएगा, एक बटा तीन। अब हम सभी को पता हरों के एलसीएम से सभी राशि में गुना। हम सभी को पता हरों के एलसीएम से सभी राशि में गुना। दो चार तीन का एलसीएम मेरे शेर बहादुरों बारह, छः दूनी बारह, तीन चौके बारह, चार तिया बारह, छः दूनी बारह, तीन चौके बारह, चार तिया बारह, छः तीन चार। हम सभी का आंसर हो गया छः तीन चार। हम सभी का आंसर हो गया मेरे शेर बहादुरों छः तीन चार। आ जाओ मेरे प्यारों, बढ़े चलते हैं तूफानी अंदाज में। देखिए नौ सौ नब्बे रुपये की राशि ए बी सी के बीच तीन चार दो के अनुपात में विभाजित की जाती है। बी का निम्न में से, तो यहाँ पे देखिए ए बी सी है, टोटल धनराशि आपके पास नौ सौ नब्बे है, तीन अनुपात चार अनुपात दो के अनुपात में है, तो टोटल तीन सौ नब्बे, यहाँ टोटल नौ सौ नब्बे, यहाँ टोटल नौ, टोटल नौ, चार तीन सात दो नौ। निकालना है बी का हिस्सा, तो बी का हिस्सा तो चार से, बी का हिस्सा निकालना है मेरे प्यारों तो चार से, जल्दी से काटो, फटाफट काटो, बेरहमी से काटो। आ जाओ क्वेश्चन नंबर इकतालीस पहुंच गए। बड़ा ही शानदार सा क्वेश्चन। एक विद्यार्थी को संख्या का तीन बटा चार और दो बटा तीन को जोड़ना था, जोड़ना था, जोड़ना था मतलब वो सही था, लेकिन उसने गलती से चार बटा तीन और तीन बटा दो गुना को जोड़ दिया। तो बोल रहा है ऐसा करने से पैंतालीस अधिक प्राप्त हुआ, तो बताया सही उत्तर क्या है। तो यहाँ पे देखिए एक तो सही होगा और एक काम गलत होगा। तो जोड़ना था वो सही, जोड़ना था तीन बटा चार गुना और दो बटा तीन गुना को, मतलब गुना गुना नहीं किसी संख्या का है तो सीधा तीन बटा चार और दो बटा तीन को जोड़ना था, लेकिन जोड़ा उसने चार बटा तीन और तीन बटा दो। समझ रहे हैं आप, सिंपल सी बात है। सही उत्तर नहीं बल्कि सही गलत, सही उत्तर और गलत उत्तर। तो जो सही है वो करना था था था। तो यहाँ पे कह रहा है कि तीन बटा चार को जोड़ना था और दो बटा तीन को जोड़ना था, गलती से उसने, उसने मेरे बहादुरों चार बटा तीन और तीन बटा दो को जोड़ा। सबसे पहले क्या करेंगे, चार और तीन का एलसीएम बारह है, बारह में चार से भाग देंगे तो तीन तिया नौ तीन, देखिए एलसीएम यहाँ कितना हो गया बारह, तीन तिया नौ चार दूनी आठ सत्रह, एलसीएम हो गया छः, चार दूनी आठ तीन तिया नौ सत्रह।
आप काटिएगा सत्रह सत्रह कट गया, छः कहाँ छः छः दूनी बारह, रेशियो काट सकते हैं हम लोग, एक इधर हो जाएगा और दो इधर, मेनली रूप से हम सभी का एक अनुपात दो आया, एक इधर दो इधर, मेनली रूप से हम सभी का एक अनुपात दो आया। अब बाई रेशियो आइए क्या कह रहा है, कह रहा है मेरे प्यारों कि ऐसा करने से जो गलत उत्तर है वो सही उत्तर से पैंतालीस अधिक है। यहाँ पैंतालीस अधिक, यहाँ एक से दो हो गया तो एक अधिक, तो अधिक की तुलना अधिक से, अधिक की तुलना अधिक से, अधिक की तुलना क्या से, अधिक से। निकालना क्या है, सही उत्तर निकालना है तो एक से ना गुना करिएगा, तो एक से गुना करिए तो मिला जुला के पैंतालीस ही हो जाएगा। यानी यहाँ पे मेरे शेर बहादुरों सही उत्तर जो आएगा वो पैंतालीस ही हो जाएगा, सही उत्तर जो आएगा वो पैंतालीस ही हो जाएगा, सही उत्तर जो आएगा वो पैंतालीस ही हो जाएगा। रेशियो का असाइनमेंट देखिए, रेशियो स्पेशल तो पहले वाला टेलीग्राम पे डाला हुआ पुराना वाला, और जब ये इससे पढ़ा रहे हैं तो आप इससे पढ़िए बुक से, बुक में भी टाइप बाय टाइप है ना। बाकी तो आपको असाइनमेंट जो पुराना वाला है वो टेलीग्राम पे मिल जाएगा, पीडीएफ निकाल लीजिए। नया वाला तो वॉल्यूम बाय वॉल्यूम आया है, तो वॉल्यूम टू में रेशियो है, वॉल्यूम वन में तो पूरा बेसिक ही है। आ जाओ मेरे सभी शेर बहादुर, अगला क्वेश्चन को तोड़ते हैं। कह रहा है क्वेश्चन नंबर बयालीस, यदि अठहत्तर सौ ए अनुपात बी अनुपात सी लिखा हुआ एक अनुपात दो, एक अनुपात तीन, एक अनु एक बटा चार, सबसे पहले भिन्न के रूप में है, क्या करेंगे, सीधा करेंगे, हर एलसीएम से सब ए राशि में गुणा, दो तीन चार का एलसीएम बारह, छः दूनी बारह, चार तिया बारह, तीन चौके बारह, छः दूनी बारह, चार तिया बारह, तीन चौके बारह, छः दूनी बारह, चार तिया बारह, तीन चौके बारह, छः दूनी बारह, चार तिया बारह, तीन चौके बारह। तो बी को कितना हिस्सा मिलेगा, देख लो, बी को कितना हिस्सा मिलेगा, बी को कितना हिस्सा मिलेगा, तो समझ लीजिए मेरे प्यारो, बी को कितना हिस्सा मिलेगा, ध्यान से समझिए। निकालना क्या है, टोटल अठहत्तर सौ है, जब रेशियो सीधा कर लिए तो छः चार दस तीन तेरह है, बी का हिस्सा निकालना है चार से। कैलकुलेशन हम आप ही से करवाएंगे, क्योंकि आप जितना कैलकुलेशन करिएगा मैथ उतना थर थर कांपेगा। साकेत बोल रहे हैं आपके पढ़ाने का स्टाइल बहुत शानदार है, love you, love you too. आप जो बच्चे नहीं जान रहे उन्हें ज़रूर शेयर करिए, बहुत सारे विद्यार्थी हमसे वंचित हैं, उन्हें यूट्यूब चैनल कम से कम शेयर कर दीजिए, उसी पर दुनिया भर का क्लास मैंने दिया। कहता है एक बांस का एक बटा दस, फिर वही भिन्न के रूप में रहे तो अनुपात कैसे प्रकट करना है। क्या बोल रहा है, एक बांस का एक बटा दस, एक बांस का एक बटा दस लाल है, कितना है, कौन सा रंग है, लाल है, कितना, एक बटा दस। एक बटा बीस सफेद है, एक बटा बीस क्या है मेरे शेर बहादुरों, सफेद है। एक बटा तीस भाग नीला है, एक बटा तीस है नीला, एक बटा चालीस काला है।
काला कितना है मेरे बहादुरों? एक बटा चालीस। एक बटा पचास बैंगनी है। बैंगनी कितना है? एक बटा पचास। एक बटा साठ क्या है? पीला है। एक बटा साठ पीला है। और शेष क्या है? हरा है। देखिए बस इतने क्वेश्चन है। देखिए कितना है। कह रहा है एक बटा दस भाग लाल है, एक बटा बीस भाग सफ़ेद है, एक बटा तीस भाग नीला है, एक बटा चालीस भाग काला है, एक बटा पचास भाग बैंगनी है, एक बटा साठ भाग पीला है। तीस भाग हरा है। यदि हरे भाग की लंबाई बारह दशमलव ज़ीरो आठ तो हरा भाग की लंबाई दिया हुआ तो हरा की तुलना हम हरा से करेंगे। हरे भाग की लंबाई दिया हुआ है मेरे प्यारों तो हरा भाग की तुलना हरे भाग से करेंगे ना महाराज। तो हरा भाग की तुलना जब हरे भाग से करेंगे तो क्या होगा? पहले तो रेशियो निकाल लें। मैंने क्या बताया था कि जब भिन्न के रूप में हो और अनुपात प्रकट करना हो तो टोटल राशि को हरों का एलसीएम मान लेते हैं। तो यहाँ पे कुल कुल या टोटल जो भी कहिए, तो 10, 20, 30, 40, 50 और 60 का एलसीएम आपको क्या लगता है? मुझे तो लगता है 10, 20, 30, 40, 50 और 60 का एलसीएम 600 होना चाहिए। मुझे लग रहा है, आपको क्या लग रहा है? मुझे लग रहा है 600 होना चाहिए। तो कुल 600 मान लिए, हरों का एलसीएम टोटल राशि मान लेते। अब लाल है एक बटा दस, छः सौ का एक बटा दस साठ होगा। सफ़ेद एक बटा बीस, छः सौ का एक बटा बीस तीस होगा। छः सौ का एक बटा तीस बीस होगा। छः सौ का एक बटा चालीस पंद्रह होगा। छः सौ का एक बटा पचास बारह होगा, बारह बस साठ। छः सौ का एक बटा साठ दस होगा। अब आप सोचिए मेरे प्यारों कि कुल लंबाई बाँस का आप माने हैं छः सौ, हरों का एलसीएम मानेंगे छः सौ। अब साठ है, तीस है, बीस है, पंद्रह है, बारह है, दस है, तो कुल मिला के साठ और तीस, देखिए छः सौ में लाल, सफेद, नीला, काला, बैंगनी और पीला मिला के हो गया साठ, तीस, नब्बे और बीस, एक सौ दस और दस, एक सौ बीस और पंद्रह, एक सौ पैंतीस और बारह, एक सौ सैंतालीस। तो यही सब मिला के एक सौ सैंतालीस हो गया। इस सभी मिला के मेरे प्यारों एक सौ सैंतालीस हो गया। तो हरा कितना बचा? तो छः सौ में एक सौ सैंतालीस घट के बचेगा। छः सौ माइनस एक सौ सैंतालीस करिए तो चार सौ तिरपन हरा बचा। हरा का भाग कितना रेशियो के अनुसार? चार सौ तिरपन। अब क्या है, बस रेशियो निकाल दिए, तुलना गुना कर दीजिए। करा यहाँ जो शेष हरा बचा हुआ है वो बारह दशमलव ज़ीरो आठ है। अब आपका हरा वाला रेशियो का भाग है चार सौ तिरपन, तो हरा की तुलना हरा से पूछ रहा है कुल लंबाई क्या है। तो यदि पूछता लाल की लंबाई तो साठ से, सफेद कलर की लंबाई तीस से, नीला के तो बीस से, काला के तो पंद्रह से, बैंगनी का तो बारह से, पीला का तो दस से, कुल पूछ रहा है छह सौ। काटिए, बेरहमी से काटिए, डरिए नहीं, काटिए। दो शून्य से सबसे पहले हम पॉइंट काटेंगे।
अब क्या कर रहे हैं, चार सौ तिरपन से काट दें, छः से कट रहा है, नहीं तो तीन से तो कम से कम कट ही रहा है, तीन दूनी छः, तीन से पंद्रह तिया पैंतालीस, तीन इकाई तीन, एक सौ इक्यावन से नहीं लग रहा आठ बार में, आठ इकाई आठ, पंद्रह आठ एक सौ बीस, आठ बार, इधर आठ इधर दो, आठ दूनी सोलह, मीटर में है तो मीटर। क्या कह रहे हैं बताइए, कितना भी बड़ा क्वेश्चन है, रेशियो पर कट किए, शेष भाग की तुलना शेष भाग से टोटल निकालना है, टोटल से। फाउंडेशन मैथ का ऑफर जीरो टू हीरो अभी है, प्रयास करिए इस मंथ में खरीद लेने का, बच्चों को जरूर। चलो आगे बढ़ते हैं मेरे शेर बहादुरों, कोई दिक्कत परेशानी है तो बताइए। आज ये बड़ा एक कमाल का चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, ए का चार बटा पंद्रह बराबर बी का तीन बटा पाँच, तो पहले रेशियो निकालेंगे ना, ए का चार बटा पंद्रह बराबर बी का तीन बटा पाँच बराबर है तो कोफिशिएंट उलट जाएगा, या पहले आप चाहें तो तिरछा गुना भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए पाँच चौके बीस ए हो जाएगा, इधर पंद्रह तिया पैंतालीस बी हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, हो जाएगा। पाँच से चार पचे बीस, नौ पचे पैंतालीस, अब दो या दो से अधिक राशि बराबर हो कोफिशिएंट उलट जाता है। अब दो में उलटना तो और आसान होता है, राइट को लेफ्ट खींच के लाओ, लेफ्ट को राइट खींच के लाओ, तो ये नौ इधर आ जाएगा, चार इधर, तो नौ अनुपात चार कितना हो जाएगा मेरे शेर बहादुरों, नौ अनुपात चार कितना हो जाएगा, नौ अनुपात चार, नौ अनुपात चार, नौ अनुपात चार। आगे बढ़िए तूफानी अंदाज में, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। आ जाओ क्वेश्चन नंबर पैंतालीस। करा एक धनराशि को एबीसी के मध्य इस प्रकार बांटा गया कि ए का एक बटा दो, बी का दो बटा तीन, सी का चार बटा पांच, आपस में बराबर। तो इस क्वेश्चन में करना क्या है वो अलग बात है, लेकिन पहले आपस में बराबर है तो कोफिशिएंट उल्टो, ए का एक बटा दो गुना बी का दो बटा तीन, सॉरी बराबर है यहाँ पर, और सी का चार बटा पाँच, जब बराबर है तो सबसे पहले ए अनुपात बी अनुपात सी उल्टेंगे, एक बटा दो को उल्टा दो, बटा में एक दीजिए चाहे इसको तीन बटा दो, इसको पाँच बटा चार। अब हम सभी को ये भी पता है कि भिन्न के रूप में आया तो सबसे पहले हर को एलसीएम से गुणा, यहाँ पे मेरे प्यारो चार और दो का एलसीएम चार, चार से यहाँ गुना करेंगे चार दूनी आठ, चार से यहाँ गुना करेंगे दो से दो बार में तीन दूनी छः, चार से गुना करेंगे पाँच, आठ छः पाँच। ए बी तथा सी के भागों में अनुपात क्या है, यही आठ छः पाँच। लीजिए आई तो गया, आप ढूंढ क्या रहे हैं, लेट हो गए भाई, कंग्रेचुलेसन, बधाई। <laughs> एक तो हम लेट और मेरा चेला हमसे भी लेट। सही कहता है, गुरु गुड़ और चेला चीनी। बहुत बढ़िया। आ जाओ मेरे प्यारों। P plus Q का 20 परसेंट, पी प्लस क्यू का कितना परसेंट मेरे लाडलो? 20 परसेंट बराबर P minus Q का 50 परसेंट। तो P अनुपात क्यू निकालना। अब देखिए यहाँ पे मजेदार चीज सिखाता हूं मैं। P plus Q का 20 परसेंट बराबर है P minus Q का बीस पचास परसेंट। तो यहाँ डायरेक्ट P अनुपात Q नहीं निकलेगा, पहले P plus की Q अनुपात P minus Q निकलेगा। देखिए परसेंट से परसेंट कट, जीरो से जीरो कट, तो P plus Q का गुणांक दो बच गया, P minus Q का गुणांक पाँच बच गया। जब दो या दो से अधिक राशि बराबर हो, जैसे ये P plus Q पूरा एक राशि है, P minus Q दो राशि है, जब दो या दो से अधिक राशि बराबर हो, अनुपात निकालना हो तो कोफिशिएंट उलट जाएगा, तो पाँच आ जाएगा इधर, इधर पाँच हो जाएगा, उधर दो, तो योगफल और ये अंतर का हो गया। अब मैंने आपको पहले भी बताया है कि कभी भी दो राशि का योगफल और अंतर दिया रहे, नहीं लग रहा है कि ये दो, दो राशि का योग है और ये वही दोनों का अंतर है, तो इसलिए P अनुपात Q देखिए कैसे बनेगा। एक तो आप इक्वेशन बना लीजिए, P plus Q बराबर पाँच समीकरण वन, P minus Q बराबर दो समीकरण दो। लेकिन मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ, ट्रिक कि कभी भी मेरे प्यार हो, चाहे ये रेशियो में हो, चाहे कभी दो कोण का एडवांस मैथ पढ़ रहे हैं, दो कोण का योगफल अंतर दिया हुआ हो, एज पढ़ रहे हैं, दो भाई के आयु का योगफल अंतर दिया हुआ है, माता पिता के आयु का योगफल अंतर दिया हुआ है, मतलब कभी भी क्वेश्चन में योगफल और अंतर मिल गया तो बड़ी राशि ज्ञात करने के लिए जोड़ के आधा, छोटी राशि घटा के आधा। कभी भी दो राशि का योगफल और अंतर मिल गया तो बड़ी राशि जोड़ के आधा, छोटी राशि घटा के आधा, बड़ी राशि जोड़ के आधा, छोटी राशि घसा के आधा, बड़ी राशि जोड़ के आधा, छोटी राशि घटा के आधा, तो बड़ी राशि जोड़ के आधा, तो पाँच और दो सात बटा दो, घटा के आधा पाँच में से दो गया तीन बटा दो, ये दो से दो कट गया सात अनुपात। बोले सर दो से भागा नहीं देते तो भी आंसर आ जाता, तो ये रेशियो है तब ना, लेकिन निश्चित राशि में ये नियम याद रखना है कि कभी भी योगफल अंतर दिया रहे, योगफल है ये अंतर है, बड़ी राशि तो यहाँ पी ही होगा क्योंकि पी दोनों तरफ प्लस में है, तो बड़ी राशि ज्ञात करना है जोड़ के आधा, छोटी राशि ज्ञात करना है घटा के। आ जाओ डी हो गया, आ जाओ मेरे प्यारों सैतालीस पहुंच गए हम लोग। देखिए एक क्वेश्चन में नहीं तो दूसरा क्वेश्चन सेम ऐसे ही है, ये भी ऐसे ही देखो, कह रहा अभी बी माइनस ए दिया, मतलब यहाँ पर बी बड़ा दे दिया है, बी माइनस ए का तीस परसेंट बराबर बी प्लस ए का अठारह परसेंट। पहले तो हमें इसी का रेशियो निकालना है, परसेंट से परसेंट खत्म, छः से तीन बार में पाँच बार में, क्योंकि जब छः से दोनों कट रहा है तो काटेंगे। अब देखिए क्या करेंगे, या तो हम ए बी को अलग अलग भी ले सकते हैं या प्लस माइनस भी कर सकते हैं। हम चाहें तो ब्रैकेट तोड़ के ए बी, जैसे उ, उ, पिछला में भी हम पी क्यू को अलग अलग ब्रैकेट तोड़ के कर सकते थे, आपकी मर्जी। यहाँ भी आप चाहें तो ब्रैकेट तोड़ सकते हैं, ठीक है ना। जैसे यहाँ तोड़ दीजिए, पाँच बी माइनस पाँच ए बराबर three B plus three A, पाँच ए उधर चल जाएगा, थ्री बी इधर आएगा, पाँच बी में पाँच बी में थ्री बी आके घटेगा टू बी, आई पाँच ए उधर जाके तीन ए में जुटेगा आठ ए, या उलट के भी लिख सकते हैं आठ ए बराबर टू बी, कुछ भी लिख दीजिए। अब दो या दो से अधिक राशि बराबर हो ए अनुपात बी, बात तो बराबर है, उलट जाएगा दो अनुपात आठ, दो अनुपात आठ को उल्टेंगे एक अनुपात चार, दो अनुपात आठ को उल्टेंगे एक अनुपात चार। तो ऐसे भी कर सकते हैं, जोड़ के आधा घटा के आधा करिए, या ऐसे भी तोड़ के निकाल सकते हैं। बढ़िया है, ठीक ठाक, मजा आ रहा है, आनंद आ रहा है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं। आ जाओ मेरे प्यारो, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, धड़ाधड़ बढ़ते चलो, इसका जवाब कौन दोगे? कहता सात संतरा का मूल्य पांच नींबू के मूल्य के बराबर है, तो बताए पांच नींबू और तीन संतरा का। तो पहले इकाई जो जो रेशियो निकालता है वो इकाई का निकालता है, पहले एक एक का रेशियो निकाल। सात संतरा, सात संतरे बराबर पांच नींबू। हमने क्वेश्चन करा है कि सात संतरा का मूल्य पांच नींबू के बराबर है, तो बराबर कर दिया। अब बराबर हो गया तो संतरे और नींबू का रेशियो निकल गया। जो रेशियो निकलता है हमेशा इकाई का निकलता है, एक का, उलट के पांच इधर सात। तो हम लोग से पूछ क्या रहा है, तो पूछ रहा है इसलिए कई संतरा, पांच संतरा और तीन नींबू, पांच संतरे अनुपात तीन नींबू का रेशियो। तो ये जो है एक संतरा का है, ये जो है एक संतरा का पांच, तो एक संतरा का पांच है मेरे प्यारों, तो पांच संतरा का हो जाएगा पपचे पच्चीस, तीन नींबू का हो गया सत्या इक्कीस। तो पाँच सत्रह, जब इक्का का रेशियो निकल गया तो फिर पच्चीस अनुपात इक्कीस, पच्चीस अनुपात इक्कीस, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, पच्चीस अनुपात इक्कीस। बढ़िया है मेरे प्यारों, आ जाओ क्वेश्चन नंबर उनचास पहुंच गए। उनचास, एक छात्रावास में लड़कों की संख्या लड़कियों की कुल संख्या का पाँच बटा तीन है। छात्रावास में कुल पचासी लड़के हैं, तो कुल कितने विद्यार्थी? तो पहले रेशियो निकालिए, बॉय और गर्ल का रेशियो निकालिए। एक छात्रावास में लड़कियों की संख्या कुल संख्या का पाँच बट एक छात्रावास में लड़कों की संख्या लड़कियों की कुल संख्या का पाँच बटा तीन। लड़कियों की कुल संख्या में का लगा है? तो लड़की तीन, लड़का पाँच। इसमें घबराने की ज़रूरत ही नहीं है। क्वेश्चन को तोड़ के पढ़िए एकदम बढ़िया से। एक छात्रावास में लड़कों की संख्या तोड़ के पढ़िए। एक छात्रावास में लड़कों की संख्या लड़कियों की कुल संख्या का। का लगा लड़की में? तो इसमें का लग गया नीचे वाला। तो नीचे वाला लड़की लड़की तीन, लड़का पाँच। पचासी को सिर्फ़ लड़का है, यहाँ लड़का पाँच है। लड़का की तुलना लड़का से। लड़की निकालना रहता तो तीन से, कुल विद्यार्थी निकालना है पाँच तीन आठ से। जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा। धड़ाधड़ मेरे शेर बहादुर। धड़ाधड़। चलो आ जाओ मेरे प्यारों। आनंद ही आनंद है, देख लो। एक विद्यालय में लड़के लड़कियों की संख्या में पंद्रह अनुपात आठ का अनुपात है। यानी बॉय और गर्ल का रेशियो जो है मेरे प्यारों, वो पंद्रह अनुपात आठ है। बॉय और गर्ल का पंद्रह अनुपात आठ। यदि लड़कियों की संख्या लड़कों से 105 अधिक है, अधिक या कम के मतलब दोनों के बीच का अंतर। यहाँ पे अंतर कितना का है? सात का। अंतर की तुलना अंतर से। तो विद्यालय में कुल कितने विद्यार्थी हैं? तो विद्यालय में कुल कितने विद्यार्थी हैं? यदि लड़का पूछता पंद्रह से, लड़की पूछता आठ से, विद्यार्थी पंद्रह आठ तेईस से। सात से काटेंगे, सात से पंद्रह बार में। पंद्रह गुना तेईस करिए, तीन सौ पैंतालीस शायद आंसर आ जाएगा। देखिए जल्दी से। आ गया। आ जाओ क्वेश्चन नंबर इक्यावन। बड़ा ही शानदार और आसान। एक गाय गाय अनुपात बैल, गाय अनुपात बैल। अब देखिए, एक गाय तथा बैल के मूल्यों में बारह अनुपात सात का अनुपात है। गा, गाय और बैल के मूल्यों में बारह सात का अनुपात। गाय का मूल्य बैल के मूल्य से चार हज़ार अधिक है। अधिक या कम के मतलब दोनों के बीच का अंतर। या अंतर तीन का, अंतर की तुलना अंतर से। बताएँ कि गाय का मूल्य क्या है तो गाय का मूल्य बारह। जल्दी से काटो, बेरहमी से काटो, मैं थर थर कांपेगा। मैं थर थर कांपेगा, बेरहमी से काटो। हम्म। गड़बड़ा दिए का जी? बारह है, सात है, पाँच है, पाँच। अंतर की तुलना अंतर से, अंतर की तुलना अंतर से, अंतर की तुलना अंतर से, पाँच से आठ सौ बार में, बारह आठ छियानवे से। Option number D.
सभी बच्चों का आंसर सही आ रहा है। देवनाथ है, मेहरबान है, बिमलेश है, शहजाद है, राहुल है। बहुत बढ़िया बच्चों, आ जाओ क्वेश्चन नंबर बावन। जब हाँ ये बड़ा कमाल का चीज़ है, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, वीवीआई क्वेश्चन है, समझने का प्रयास करिएगा, बहुत मज़ेदार सा क्वेश्चन है। VVI superstar, VVI superstar. जब एक बर्तन में 20 लीटर दूध डाला जाता है तो बर्तन का तीन बटा पाँच खाली रह जाता है। अब सवाल उठता है कि सर 20 लीटर डाल रहे हैं तो जो भाग डाल रहे हैं वो भरेगा ना। हम बोल रहे हैं 20 लीटर डाल रहे हैं तो तीन बटा पाँच खाली, तो अरे भाई बर्तन का तो बर्तन पाँच खाली तीन तो भरेगा दो। तो यहाँ खाली और भरा का रेशियो निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए पूरा बर्तन, पूरा बर्तन और खाली का चर्चा किया तो कुछ तो भरा होगा। जैसे 20 लीटर डाल रहे हैं, यहाँ पे निश्चित राशि आपका है कि 20 लीटर डाल रहे हैं, तो 20 लीटर डाल रहे हैं तो ये 20 लीटर भरा भाग होगा। जैसे बर्तन में डाल रहे हैं तो भरा हुआ भाग होगा कि खाली भाग होगा, तो जितना डाल रहे हैं उतना भरा हुआ भाग होगा। तो क्वेश्चन तोड़ के समझिए। कह रहा है मेरे प्यारों कि एक बर्तन में 20 लीटर दूध डाला जाता है तो बर्तन का तीन बटा पांच खाली रहता है। बर्तन का, बर्तन में का लगा मतलब पूरा बर्तन पांच जिसमें खाली तीन रहता है, तो अनपढ़ आदमी बता देगा कि भरा होगा दो। बर्तन का तीन बटा पांच खाली मतलब पूरा बर्तन पांच जिसमें खाली तीन तो भरा दो। अब क्या है, भरा की तुलना भरा सही, जो बीस लीटर डाले वो भरा भाग है, यहाँ भरा भाग दो है। यदि पूछता कितना और डाला जाए तो तीन से, यदि पूरा बर्तन तो पांच से। पूछ क्या रहा है, बताएं कि कितना लीटर दूध और डाला जाए कि बर्तन पूर्णतः भर जाए, तो तीन से, क्योंकि कितना लीटर और डाला जाए तो यानी खाली भाग पूछ रहा है। यदि बोलता कि पूरा बर्तन की क्षमता कितना है तो पांच से, लेकिन बोल रहा है कितना और डाला जाए तो जितना खाली रहेगा उतने ना, यानी खाली भाग पूछ रहा है। दो से दस बार में दस या तीस लीटर। यदि पूछता पूरे बर्तन की क्षमता कितना है तो पांच से गुना करते, दस पचे पचास आता। बढ़िया है। आ जाओ मेरे प्यारो क्वेश्चन नंबर तिरपन। कहता है एक धनराशि को पी क्यू आर के बीच छह आठ पांच के अनुपात में बांटा गया। पी अनुपात क्यू अनुपात आर छह अनुपात आठ अनुपात पांच के अनुपात में बांटा गया। अब कहता है क्यू आर के भागों में 1800 का अंतर है। कितना का अंतर है? 1800। क्यू आर के भागों में तीन का अंतर है, अंतर की तुलना अंतर से, तो पी के भाग का 40 परसेंट क्या है?
तो पहले तो हमको पी निकालना है। अंतर की तुलना तो अंतर से हम कर दिए, जैसे अठारह सौ है क्यू और आर के भाग का अंतर, यहाँ आठ और पाँच है तो तीन का अंतर अंतर की तुलना अंदर से। ए निका, पी निकालना था छः से, क्यू आठ से, आर पाँच से, लेकिन निकालना है कि पी का चालीस परसेंट तो पहले पी निकालना है तो छः से, तीन दूनी छः, छत्तीस सौ। पी निकालना रहता तो छत्तीस सौ, लेकिन हमें चाहिए पी का चालीस परसेंट, यानी छत्तीस सौ का चालीस परसेंट। छत्तीस सौ का चालीस परसेंट परसेंट से एक शून्य दो शून्य, छत्तीस सौ के एक सौ चौवालीस, चौदह सौ चालीस, चौदह सौ चालीस ऑप्शन नंबर ए, चौदह सौ चालीस ऑप्शन नंबर ए, चौदह सौ चालीस ऑप्शन नंबर ए। धड़ाधड़ हमसे भी पहले सारे बच्चे बना रहे हैं। यहाँ पे पहुँच गए हम लोग मेरे प्यारो चौवन। टोटल कितना क्वेश्चन है जी इसमें टाइप एक में? अच्छा टाइप एक में लास्ट होने वाला है, पचपन तक है। और हम लोग का टाइप टू फिर आप सभी का होमवर्क रहेगा, देख के आइएगा। टाइप टू में तैंतालीस क्वेश्चन। सबसे इंपॉर्टेंट टाइप एक और दो ही है, यही सिर्फ रेशियो का ही बेसिक नहीं है, हर चैप्टर का ये बेसिक है, ठीक है ना। हर चैप्टर में इन सभी का इस्तेमाल होगा, टाइप एक और दो। तो टाइप दो का शानदार तैंतालीस क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। उसके बाद में ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन है तो एक एक दिन में दो ही तीन टाइप आप उड़ा सकते हैं। रेशियो के बाद बाकी सब चैप्टर आसान हो जाएगा पढ़ना। कहता है एक निश्चित राशि को ए बी सी डी में इस प्रकार बांटा गया है कि ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी चार अनुपात बारह अनुपात तीस अनुपात पैंतालीस। तुलना गुना। ए और डी के शेयरों के बीच अंतर है पचपन पैंतीस का। ए और डी के शेयरों के बीच अंतर है यहाँ इकतालीस का। तो अंतर की तुलना अंतर से निकालना है कुल योग। कुल योग तो काटिए, चार बारह चार सोलह, सोलह तीस छियालीस, छियालीस और पैंतालीस इक्यानवे। काटिए काटिए बेरहमी से, ये इकतालीस से कटेगा, इकतालीस से इकतालीस से कहीं इकतालीस, पचपन में इकतालीस खत्म, चौदह बच गया। चौदह पर तीन एक सौ तैतालीस, एक सौ तैतालीस से तीन बार में एक सौ तेईस बच गया, बीस, बीस पर पाँच तो पाँच बार में। अब आपको गुना करना है एक सौ पैंतीस गुना इक्यानवे। मैंने आपको दो अंकों का गुना बताया है, एक सौ पैंतीस गुना इक्यानवे आपको गुना करना है, एक सौ पैंतीस गुना इक्यानवे करना है गुना। जल्दी से करिए, आंसर बताइए सारे बच्चे। कैलकुलेशन से नहीं डरिए, देर लगे समय लगे उससे जूझ जाइए, लड़ जाइए, क्योंकि कैलकुलेशन जितना करिएगा, मैं फिर से बोलूंगा, मैथ उतना ही थर थर कांपेगा, उतना ही मैथ थर थर कांपेगा, उतना ही मैथ थर थर कांपेगा।
आ जाओ मेरे प्यारों, एक परीक्षा में एक विद्यार्थी को किसी संख्या का तीन बटा चौदह ज्ञात करना था था मतलब सही था, लेकिन गलती से तीन बटा चार ज्ञात किया, जो ठीक उत्तर से एक सौ पचास तो अभिष्ट संख्या क्या है? तो संख्या कुछ नहीं तो अपने आप में तो एक रहता ही है भिन्न के रूप में। सही उत्तर क्या लाना था उसको? सही उत्तर मतलब एक का तीन बटा चौदह करना था, लेकिन उसने गलती से क्या किया? गलती से तीन बटा चार किया। एक्स मानिए या एक मानिए, एक मानिएगा, कोई संख्या अपने आप में एक गुना होता है, भिन्न के रूप में एक गुना, परसेंट के रूप में सौ, या तो फिर हरो का एलसीएम मानिएगा टोटल, तो सीधा एक है, करना था तीन बटा चौदह, कर दिया तीन बटा चार, करना था तीन बटा चौदह, कर दिया तीन बटा चार। तो पहले क्या करेंगे, चौदह चार एक कैल्शियम चौदह अट्ठाईस, चौदह चार एक कैल्शियम अट्ठाईस, हरो कैल्शियम से गुणा भिन्न के रूप में आ रहा है, अट्ठाईस से यहाँ गुना तो अट्ठाईस, अट्ठाईस से यहाँ गुना चौदह दूनी अट्ठाईस, तीन दूनी छः, अट्ठाईस से यहाँ गुना तो चार सत्य अट्ठाईस सत्य आएगा, तो मेन रेशियो ये आया। <laughs> यह संख्या, यह सही उत्तर, यह गलत उत्तर। अभी दोनों जोड़ के इसके बराबर करने के चक्कर में मत रहिएगा, क्योंकि इस संख्या को अलग अलग भाग में नहीं बांटा, बल्कि एक सही उत्तर है एक गलत उत्तर है। ऐसा करने से 150 अधिक गलत उत्तर आया, यहाँ सही है छः, गलत है इक्कीस, पंद्रह अधिक आया। तो अधिक की तुलना अधिक से, यानी अंतर की तुलना अंतर से। यदि सही उत्तर निकालना रहता तो छः से, गलत उत्तर तो इक्कीस से, लेकिन निकालना क्या है, संख्या। तो संख्या निकालना है तो अट्ठाईस से, पंद्रह से दस बार में दो सौ अस्सी। ये मज़ा आ गया आज के क्लास में। अंत भला तो सब भला हो गया मेरे शेर बहादुरों, अंत भला तो सब भला। अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। इसमें जो क्वेश्चन आपको जटिल लगा उसको रिपीट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्लास में टाइप टू, टोटल तैतालीस क्वेश्चन है, मज़ेदार मज़ेदार क्वेश्चन है, आप देखिएगा, बना के आइएगा। टाइप टू मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और सभी विद्यार्थी को बताइए कि महा रिवीजन बैच से जरूर जुड़े, आपके जितने भी दोस्त हैं, मात्र नाइन्टी नाइन रुपया में। और बुक भी सभी मंगा लें, क्योंकि बुक रहेगा तो पढ़ने में मज़ा आएगा, आनंद आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। Best of luck, God bless you, जय हिंद।